नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का ATULYA RAS के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। तो दोस्तों, हमने शुरू किया था राजस्थान का जिला दर्शन और राजस्थान के जिला दर्शन में हम तीन संभाग पढ़ चुके हैं। कौन-कौन से तीन संभाग? जयपुर हमने पढ़ लिया और हमने पढ़ लिया जोधपुर और हमने पढ़ लिया सीकर संभाग। ये तीन संभाग हम पढ़ चुके हैं। आज अपना चौथा संभाग शुरू होने जा रहा है और चौथे संभाग का नाम है अजमेर संभाग। इस अजमेर संभाग में कुल जिलों की अगर हम बात करें तो सात जिले हमारे सामने रह जाते हैं। कौन-कौन से? अजमेर है, ब्यावर, केकड़ी, टोंक, नागौर, डीडवाना कुचामन और शाहपुरा, और सात ही हमारे जयपुर में थे। तो दो संभाग ऐसे हैं जिनमें सात-सात जिले हमें देखने को मिलते हैं। ये हमारा अजमेर संभाग का मैप है। यहाँ देखिएगा नागौर, नागौर के पड़ोस में डीडवाना कुचामन और अजमेर जो है, जैसे ये हमारे अजमेर संभाग के सेंटर में है, वैसे पूरे राजस्थान के सेंटर में भी है, इसलिए राजस्थान का हृदय भी हम इसे कई बार कह देते हैं। तो अजमेर है, ब्यावर है, केकड़ी है, टोंक है, शाहपुरा है। तो केकड़ी और ब्यावर, शाहपुरा ये नए जिले, डीडवाना कुचामन, ये सभी जिले हैं जो नए बने हैं और यहाँ से प्रश्न पूछे जाने की भी काफ़ी संभावनाएं हमारी रह जाती है। तो चलिएगा शुरू करते हैं अजमेर ज़िले को पढ़ना। और सबसे पहले हम बात करें कि अजमेर ज़िले के उपनाम क्या है, या अजमेर जो ज़िला है वो राज्य का मध्यवर्ती संभाग भी है, संभाग का हिस्सा भी है और मध्यवर्ती जिला भी है। दोस्तों, इसे हम कहते हैं राजस्थान का हृदय, भारत का मक्का, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह है, वहाँ पर बहुत बड़ा उर्स लगता है, इसलिए इसे हम कहते हैं राजपुताना की कुंजी, राजस्थान का जिब्राल्टर, विभिन्न संस्कृतियों की भूमि। ये बहुत सारे नाम इसके आते हैं। आकृति हम देखें तो जिले की बिल्कुल देखो यहाँ पर त्रिभुजाकार है, जो आप इस मैप में भी देख सकते हैं। बिल्कुल सीधा त्रिभुज तो नहीं बनेगा, लेकिन यहाँ अगर आप इसको ऐसे बनाएंगे तो ये लगभग कैसी बनती है, एक त्रिभुज के जैसी इसकी आकृति बनती है। और यहाँ चाहें तो आप इसको ऐसे मिला सकते हैं दोस्तों, और ये बन गया हमारा त्रिभुज। इसमें रूपनगढ़ है त्रिभुज में, किशनगढ़ है, अराई है, नसीराबाद है, अजमेर है, पुष्कर है और पिसांगन जैसी तहसीलें हमें यहाँ देखने को मिलती हैं। <clears throat> तो ये बहुत अच्छा प्रश्न है कि कौन सा ऐसा जिला है जिसका आकार त्रिभुज के जैसा है, तो वो अजमेर जिला है। अगर अजमेर ज़िले की हम बात करें तो कि ये जिला कब बना, तो एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन, जो कि राजस्थान के एकीकरण का अंतिम चरण था, तब ये बना था दोस्तों, <clears throat> तब बना था। और अभी अगर हम इसमें बात करें तो देखिएगा ब्यावर और केकड़ी जब से नया जिला बना तो इसमें जो तहसीलें रह गई वो सात तहसीलें रह गई है दोस्तों।
ठीक है, और यहाँ हम बात करें जिला तो तभी बन गया जब ये छब्बीसवां जिला बना था, छब्बीसवां जिला है ये, जब एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को एकीकरण हमारा कंप्लीट हुआ था। जैसा कि 2023 में राजस्थान में जिलों का पुनर्गठन हुआ, बहुत सारे नए जिले बने, तो उसी क्रम के अंदर अजमेर जिले का भी पुनर्गठन हुआ और इसे ब्यावर और केकड़ी, ये दो जिले जो हैं वो यहाँ से नए बना दिए गए, ब्यावर और केकड़ी को नया बना दिया गया दोस्तों। तो यहाँ अगर हम देखें इसके प्राचीन नाम के, तो उसका प्राचीन नाम आता है अजमेर मेरवाड़ा। स्थापना की अगर हम बात करें कि अजमेर की स्थापना कब हुई, कैसे हुई, तो अजमेर प्राचीन काल की हम बात करते हैं। प्राचीन काल में जो इसकी स्थापना होती है दोस्तों, वो 1113 में अजय राज के द्वारा की गई थी। ये अजय राज कौन है? ये पृथ्वीराज प्रथम का पुत्र था अजय राज, जिसने 1113 में बीठली नामक पहाड़ी पर, कौन सी पहाड़ी है दोस्तों? बीठली नामक पहाड़ी के ऊपर जो है अजय मेरू नगर की स्थापना की थी। कौन से नगर की की थी? अजय मेरू, जो बाद में क्या कहलाया? अजमेर कहलाया। अगर इसमें पड़ोसी जिलों की हम बात करें तो पड़ोसी जिले हैं इसमें सात, <clears throat> सबसे ज़्यादा कह सकते हैं, काफ़ी हो गए ना। साथ में देखिएगा ये हमारा अजमेर जिला रह गया। अब देखिए इसमें कौन कौन से लगते हैं, तो एक डीडवाना कुचामन, दूसरा जयपुर ग्रामीण की सीमा लग रही है, तीसरा दुद्दू की, और फिर टोंक की लग रही है, केकड़ी की लग रही है, ब्यावर की लग रही है और नागौर की लग रही है। इस प्रकार से सात जिलों की जो सीमा है वो अजमेर के साथ में लगती है। और मैंने हर बार हर क्लास में आपको ये कहा कि ये मैप आपको अच्छे से याद होनी चाहिए, यहाँ से क्वेश्चन आने की संभावना काफ़ी ज़्यादा रह जाती है। राज्य के केंद्र में स्थित जिला है, बिल्कुल ये राजस्थान का एक सेंटर पॉइंट अपने कह सकते हैं। और जैसा भी हमने ये बात भी की थी ना कि एक मिनट एक चीज़ और मैं याद करवाना चाहूँगा, एक नवंबर 1956 को एकीकरण के अंतिम चरण में छब्बीसवें जिले के रूप में शामिल हुआ था। और ये आपको याद होगा कि अक्टूबर अक्टूबर 1956 तक ये राजस्थान के जो है सी श्रेणी सी श्रेणी के राज्यों में से अजमेर जो है ना वो सी श्रेणी के राज्यों में से एक राज्य हुआ करता था। अजमेर अजमेर जो है ना, एक चीज़ याद रखिएगा, अजमेर एक केंद्र शासित प्रदेश भी हुआ करता था, अजमेर मेरवाड़ा। अजमेर जो है वो सी श्रेणी का एक राज्य हुआ करता था अक्टूबर 1956 तक, है ना। नवंबर 1956 में अजमेर मेरवाड़ा जो है उसका विलय राजस्थान में कर दिया गया, उसके बाद में ये जो है वो एक नया जिला बना था। ये जो जिला है वो एक पठार पर स्थित है दोस्तों। कहाँ पर स्थित है दोस्तों? ये एक पठार पर स्थित जिला कह सकते हैं। और वैसे हम इसे कहते हैं राजस्थान का हृदय। तो राजस्थान का हृदय इसलिए भी है क्योंकि अजमेर जो है वो भारत के पश्चिम, भारत का जो पश्चिमी पठार है, भारत का पश्चिमी पठार है, उसके ऊपर स्थित ये एक जिला रह जाता है और इसी कारण से ये सर्वोच्च मैदानी हिस्सा भी रह जाता है।
ये अरावली का ही विस्तार है। किसका विस्तार है दोस्तों? अरावली पर्वतमाला है, उसी की श्रेणी जो है वो हमारी कौन सी तारागढ़ रहेगी। अरावली पर्वतमाला है, अरावली पर्वतमाला की ही तलहटी है तारागढ़ पर्वत की तलहटी, उसी में ये समुद्र तल से लगभग 1300 फीट ऊंचा ये जो बसा हुआ जिला हमारा रह जाता है। अरावली पर्वतमाला का सबसे कम विस्तार और सर्वाधिक कटा-फटा भाग अगर आप किसी से पूछें तो ये हमारा रह गया यहीं पर अजमेर में ही है दोस्तों। अगर हम प्रमुख पर्वतों की यहाँ बात करें, <clears throat> प्रमुख पर्वतों की बात करें तो यहाँ पर पर्वत रह गया मोरामजी 933 मीटर और तारागढ़ जो है यहाँ का मुख्य चोटी रह गई, पर्वत रह गई। नदियों में अगर हम बात करें यहाँ पर लूणी नदी है, बनास नदी है, खारी नदी है, रूपमती नदी है और सागरमती नदी यहाँ पर रह जाती है दोस्तों। झीलों की अगर हम बात करें तो पुष्कर, आना सागर, फॉय सागर, फूल सागर, नारायण सागर जैसी बहुत सारी झीलें हैं जो यहाँ पर मौजूद हैं। अब यहाँ सबसे इम्पोर्टेंट नाम अगर किसी का आता है अजमेर में तो पुष्कर का आता है, बहुत ही इम्पोर्टेंट है। हिंदुओं का पांचवा तीर्थ हम इसे कहते हैं, इसलिए इसको तीर्थराज, तीर्थों का मामा कहते हैं। तीर्थों का भांजा मचकुंड है ना, मचकुंड धौलपुर में है, उसको कहते हैं। तो तीर्थों का भांजा है, सॉरी तीर्थों का मामा है ये, और हिंदुओं का पांचवा तीर्थ है। राज्य की सबसे बड़ी प्राकृतिक झील की अगर हम बात करें तो वो यहीं पर रह जाती है। भारत के सर्वाधिक पवित्र तीर्थों में से एक है। पांच पवित्र तीर्थ मानते हैं अपने, जिसमें कुरुक्षेत्र है, गया है, गंगा है, प्रयाग है और एक हमारा कौन सा रह गया, पुष्कर रह गया। पुष्कर में पुष्कर मेला भी लगता है। कब लगता है? ये कार्तिक शुक्ल अष्टमी से लेकर के पंद्रह दिन तक जो है इसका आयोजन किया जाता है दोस्तों। और ये किसके द्वारा लगाया जाता है अगर आपसे ऐसा पूछा जाए तो ये राजस्थान पर्यटन विकास निगम के द्वारा प्रतिवर्ष इसका आयोजन करवाया जाता है, ये आपको समझ लेना है। अब हम बात करें ब्रह्मा मंदिर की, जो कि जिसके लिए अजमेर जाना जाता है। बहुत सारे मंदिर हैं, लेकिन ये जो हैं ऐसा हम कह सकते हैं कि प्राचीनतम ब्रह्मा जी का मंदिर है या विश्व का एकमात्र ऐसा मंदिर है जहाँ विधिवत रूप से ब्रह्मा जी की पूजा होती है दोस्तों। अगर इसके आधुनिक निर्माण की बात करें तो अठारहवीं शताब्दी में गोकुल चंद पारिक के द्वारा जो है इसका आधुनिक निर्माण करवाया गया था। पुष्कर में ही है सावित्री मंदिर या फिर सरस्वती मंदिर, ये भी हमें अच्छे से याद रखना है, होना चाहिए याद। रतनगिरी पहाड़ी पर है, यहीं पर राजस्थान का सेकंड रोप वे भी बना हुआ है। इसके अलावा यही है रंगनाथ जी का मंदिर। कौन सा मंदिर दोस्तों? रंगनाथ जी का मंदिर है, पुष्कर अजमेर में ही है। यह भगवान विष्णु को समर्पित है। और ये मंदिर की अगर शैली की बात करें तो गोमुख शैली या फिर द्रविड़ शैली के अंदर जो है ये बना हुआ है। इसका निर्माण किसने करवाया था? तो अठारह के अंदर सेठ पूर्णमल के द्वारा जो है वो इसका निर्माण करवाया गया था, याद रहना चाहिए।
पुष्कर में ही है वराह मंदिर। पुष्कर, इसका जो निर्माण है वो अर्णोराज के द्वारा करवाया गया था। चौहान शासक थे ये अर्णोराज चौहान, इनके द्वारा जो है वो इसका निर्माण करवाया गया था। इसके अलावा यहाँ और क्या है, यहाँ पर है मान महल। ये महल जो है वो पुष्कर अजमेर में ही स्थित है। इसका निर्माण जो आमेर के मानसिंह हुआ करते थे उनके द्वारा जो है करवाया गया था और वर्तमान में ये होटल सरोवर के रूप में आपको देखने को मिलेगा। राज्य की पहली पुष्प मंडी कहाँ है? गनाहेड़ा गांव पुष्कर यही है। राज्य का पहला हाईटेक डाकघर की बात करें तो वो भी पुष्कर में ही है। और पुष्कर दोस्तों फेमस है किस लिए? गुलाब की खेती के लिए ये जाना जाता है। अजमेर में और फेमस क्या है तो अजमेर में है तारागढ़ का दुर्ग। तारागढ़ दुर्ग जो है अजमेर में ही है, बीठली पहाड़ी पर स्थित है। ग्यारहवीं शताब्दी में अजयपाल के द्वारा जो है इसे बनवाया गया था और इसी दुर्ग को हम कहते हैं गढ़ बीठली, राजस्थान का जिब्राल्टर। बिशप हेबर ने जो कहा था इसको, इसे अजयमेरु दुर्ग कहते हैं, राजपूताने की कुंजी कहते हैं और अरावली का अरमान भी कहा जाता है। ये चीज़ आपको अच्छे से याद होनी चाहिए। मेवाड़ के राणा रायमल है, उनके पुत्र पृथ्वीराज ने अपनी पत्नी तारा के नाम पर जो है इस किले का नाम क्या रख दिया था? तारागढ़ रख दिया था। इस तारागढ़ दुर्ग में है मीरान साहब की दरगाह, जहाँ उर्स वगैरह भरता रहता है। इसी में घोड़े की मज़ार भी है, यहीं पर हिंजड़े की मज़ार भी है दोस्तों। यहाँ झालरे पौंड जैसे बने हुए हैं, नाना साहब का झालरा, इब्राहिम का झालरा। इसके अलावा यहाँ पर क्या है, रूठी रानी उमादे जो है मालदेव की पत्नी थी, इसने अपना अंतिम समय भी इसी दुर्ग में ही व्यतीत किया था दोस्तों। किलों में अगर हम बात करें और कौन सा किला है तो यहाँ पर मैगजीन का किला आपको देखने को मिलेगा, जिसका निर्माण पंद्रह सौ इकहत्तर बहत्तर में स्वयं अकबर के द्वारा बनवाया गया था, करवाया गया था। यही अकबर का दौलत खाना है, मैगजीन यानी हथियार यहाँ पर ये रखा करता था। <clears throat> राजस्थान का एकमात्र दुर्ग है किस दृष्टि से? हिंदू मुस्लिम निर्माण पद्धति से बनाया गया राजस्थान का एकमात्र दुर्ग हमारा यही होता है। और हल्दी घाटी युद्ध की जो अंतिम योजना है वो कहाँ पर बनाई गई है दोस्तों? यहीं पर बनाई गई थी। यहाँ चश्मा नूर है अजमेर में। ये जहांगीर ने अपने नाम नूरुद्दीन जहांगीर, नूरुद्दीन जहांगीर था इनका पूरा नाम, उसी के नाम से चश्मा ए नूर की स्थापना की थी और ये तारागढ़ के पश्चिम में ही आपको देखने को मिलेगा। झीलों में यहाँ पर है आना सागर झील। आना सागर झील जो है अरुणसागर अर्णोराज के द्वारा बांडी नदी पर बनवाई गई थी। जहांगीर के द्वारा बनवाया गया दौलत बाग जो है वो आपको यहीं पर देखने को मिलेगा।
अजमेर में ही है अढ़ाई दिन का झोंपड़ा। जो अढ़ाई दिन का झोंपड़ा है वो वास्तव में संस्कृत कंठाभरण पाठशाला हुआ करती थी और विग्रहराज यानी विसलदेव चौहान के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था। इसके ऊपर हैरी केली नामक जो नाटक है वो लिखा गया है, बिसलदेव का नाटक है, यहाँ लिखा गया है। लेकिन कुतुबुद्दीन ऐबक जब आया तो उसने इसे तुड़वा दिया और इसके स्थान पर एक मस्जिद का निर्माण करवा दिया। अभी वर्तमान में मस्जिद आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पर पंजाब शाह का ढाई दिन का उर्स लगता है, इसलिए हमने इसे ढाई दिन का झोंपड़ा कहना शुरू कर दिया। और ये सोलह खंभों पर बना हुआ है, ये याद रखना है हमें। एक काफ़ी फेमस जगह है अजमेर की सोनी जी की नसिया। सोनी जी की नसिया है क्या? वास्तव में एक जैन मंदिर है। किसको समर्पित है? ऋषभदेव या आदिनाथ है, उसी को समर्पित है। और बहुत सारा सोना यहाँ इसमें लगाया गया है, इसलिए इसके आंतरिक भाग को हम स्वर्ण मंदिर के नाम से जानते हैं, सोनी जी की नसिया को। ये थोड़ा सा हमें अच्छे से इसको याद रखना है। आ, आ, कौन से मंदिर के आंतरिक भाग को हम स्वर्ण नगरी कहते हैं, तो फिर हमारा यही आंसर रहेगा दोस्तों इसका। इसके अलावा छोटा रामदेवरा जो है वो खुंडियावास गांव है, ये गांव के अंदर है, अजमेर में ही है। इसके अलावा भीमगढ़ दुर्ग है, कर्नल टोड के द्वारा बनवाया गया, ये इंपॉर्टेंट हो गया। अजमेर में नवग्रह मंदिर है। राधा जी का मंदिर है सलेमाबाद। सलेमाबाद और किस लिए जाना जाता है अगर आपसे पूछा जाए निम्बार्क संप्रदाय की प्रधान पीठ कहाँ है, तो वो सलेमाबाद अजमेर में है। निम्बार्क संप्रदाय के लिए जाना जाता है, इसमें राधा जी की पूजा होती है। रूठी रानी का महल कहाँ है? बिसलपुर झील अजमेर में ही है दोस्तों। इसके अलावा एस डब्ल्यू आर सी यानी कि सामाजिक कार्य एवं अनुसंधान केंद्र कहाँ है? तिलोनिया अजमेर में है। और तिलोनिया अजमेर से ही आपकी जुड़ी हुई एक हस्ती का नाम आता है अरुणा राय। अरुणा राय, अरुणा राय वो पर्सन थे जिन्होंने देखिए सूचना के अधिकार के लिए संघर्ष किया था। एक रूपनगढ़ नदी है यहाँ पर जिसका उद्गम सलेमाबाद की पहाड़ियों से होता है और इसी के किनारे जो है वो सम, निम्बार्क संप्रदाय की पीठ बनी हुई है। यहाँ दो पहाड़ियाँ हैं, बिठड़ी की पहाड़ी और मेरवाड़ा की पहाड़ी, सिंपल चीज़ है। किशनगढ़ शैली की चित्र शैली जो है वो काफ़ी इम्पोर्टेंट हमारी मानी जाती है कि अजमेर की जो मुख्य चित्र शैली है तो वो कौन सी है? बनी ठनी के चित्र यहाँ पर बनेंगे हुए देखने को मिलेंगे, जिसे निहाल चंद के द्वारा बनाया गया है। इसको राजस्थान की मोनालिसा भी कहते हैं। बाकी तो हम कल्चर की क्लास में इसके विषय में पूरा डिस्कस करेंगे, संदर्भ में हमने यहाँ पर बात कर ली है। मेयो कॉलेज जहाँ पर राजा महाराजाओं के बच्चे ही पढ़ा करते थे, अठारह सौ पचहत्तर में अजमेर में इसको स्थापित किया गया था। राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल अभी इसका वर्तमान नाम है, अजमेर में 1930 में इसकी स्थापना जो है King George Royal Indian Military School के रूप में की गई थी। अभी इसका नाम चेंज होता चला गया है दोस्तों, याद रखिएगा इसको अच्छे से।
आरपीएससी की अगर हम बात करें तो आरपीएससी की स्थापना अजमेर में 20 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को की गई थी। अरुणा राय अभी हमने देखा, इसका सूचना के अधिकार के लिए इन्होंने संघर्ष किया। तिलोनिया अजमेर से संबंधित हैं। हरविलास शारदा वो व्यक्ति हैं जो पर्सन हैं जो जिन्होंने शादी विवाह की वयस्क आयु को जो है अठारह और इक्कीस वाला ये जो है ना, ये शुरू करने का योगदान किसका माना जाता है? हरविलास शारदा को। शारदा एक्ट बाल विवाह रोकथाम के लिए बनाया गया अजमेर में ही। मन्नू भंडारी काफ़ी फेमस हस्ती है, लेखक का है और ये भी अजमेर से संबंधित है। फलकूबाई, फलकूबाई कौन है? चरी नृत्य करते हैं, कलश वाला नृत्य करते हैं, किशनगढ़ अजमेर से संबंधित है। सर्वाधिक गिर नस्ल की गायें अगर कहीं मिलती हैं तो वो अजमेर में मिलती हैं। इसके बाद में देखिएगा कोसी मीनार, कोसी मीनार कहाँ है? अजमेर में अकबर के द्वारा बनवाई गई। और यहाँ इम्पोर्टेंट चीज़ रही नसीराबाद छावनी। छावनी किस लिए? क्योंकि छह छावनियाँ थी, उसमें से एक नसीराबाद भी थी। क्रांति में बहुत बड़ा योगदान था और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान राजस्थान की सबसे बड़ी छावनी भी यही हुआ करती थी। किशनगढ़ प्रजामंडल रियासतों में राजनीतिक पुनर्जागरण के लिए जो है इनकी स्थापना की गई थी। स्थापना उन्नीस सौ उनतालीस में की गई थी। किसने? कांतिलाल चौथानी और जमाल शाह के द्वारा की गई थी। अजमेर किशनगढ़ में ही है केहरीगढ़ का किला। कुछ और बातें कि देखें तो मुर्गी पालन की दृष्टि से राज्य में प्रथम स्थान पर अजमेर आता है। सर टॉमस रो हिंदुस्तान से व्यापार की इजाज़त लेने के लिए जहांगीर से मिले थे, वो 22 दिसंबर 1615 को अजमेर आए थे। अकबर भी यहाँ जियारत करने आता था, पांच बार उसने पैदल यात्रा की थी अजमेर के लिए। जहांगीर ने अजमेर में सोलह सौ तेरह सोलह के मध्य मुगल दरबार भी लगाया था। राजस्व मंडल की स्थापना उन्नीस सौ उनचास में हुई थी अजमेर में। गिद्ध संरक्षण केंद्र भी अजमेर में बनाया जाएगा। गो अभयारण्य भी प्रस्तावित है अजमेर में ही। H M T Hindustan machine tools, इसकी स्थापना चाचियावास अजमेर में की गई, ये भी याद रखिएगा। और रेलवे पुलिस का मुख्यालय अजमेर में है, रेलवे पुलिस का राजस्थान के। राजस्थान में सर्वाधिक फेल्सपार, इसको वैसे याद रखिएगा ना कि फेल पास है ना, फेल पास कहाँ होते हैं बच्चे? अजमेर में है ना, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर में है, तो फेल पास के हिसाब से फेल्सपार आप याद रख सकते हैं। कल्प वृक्ष का मेला हरियाली अमावस्या को लगता है, श्रावण, जिसे श्रावण अमावस्या भी कहते हैं, मांगलियावास अजमेर में। इसके अलावा तेजाजी का मृत्यु स्थल जहाँ सांप ने डसा था ना जीवा के ऊपर, तो वो सुरसुरा अजमेर में है, ये भी याद रखना है। बाघेरा का तोरण द्वार वो स्थान है, बाघेरा गांव में है, अजमेर में है, और इसलिए है इम्पोर्टेंट क्योंकि यहाँ जो है ढोला मारू की कभी शादी हुई थी, इसके साक्ष्य हमें मिलते हैं।
इसके अलावा देखिएगा प्रथम आंवला नर्सरी अजमेर में, राज्य का पहला सीस्मोग्राफ भूकंप मापक यंत्र अजमेर में बना था, लगा था। दौलत बाग उद्यान अभी हम इसको पढ़ चुके हैं, निर्माण जहांगीर ने इसको करवाया था। राजस्थान में आयुर्वेदिक विभाग का मुख्यालय कहाँ है? अजमेर में। राजस्थान में जैव विविधता विरासत स्थल कौन सा? नाग पहाड़ है, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं कई बार। राज्य में पहला मेगा फूड पार्क कहाँ बनाया गया? रूपनगढ़, किशनगढ़, अजमेर में। किशनगढ़ कौन सी है? मार्बल खूब होता है तो मार्बल की मंडी जो है वो यही है हमारी किशनगढ़। और पहला हाईटेक डाकघर पुष्कर में बना था, ये अपने पहले भी कर चुके हैं। राज्य की पहली पुष्प मंडी गनाहेड़ा पुष्कर में बनी थी। राज्य की पहली डेयरी पद्मा डेयरी थी अजमेर में। देश की एकमात्र बाल संसद यहीं आई। देश का पहला जो है बीजीय मसाला अनुसंधान केंद्र यहीं आया, तबीजी अजमेर। पूछे कि केंद्रीय है, ये कौन सा है? केंद्रीय है। बीज मसाला अनुसंधान केंद्र कहाँ है? अजमेर में है। अजमेर का शुभांकर खरमोर है। केंद्रीय बकरी प्रजनन एवं अनुसंधान केंद्र भी अजमेर में ही है, ये भी याद रखना है। एक और चीज़ आपकी रह गई यहाँ पर, वो मैं यहाँ नीचे इसको लिख देता हूँ, वो रह गई आपकी ख्वाजा, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ है? अजमेर में ही है। और इन्हें हम अजमेर शरीफ के नाम से भी जानते हैं और इसे ही हम किस नाम से जानते हैं? गरीब नवाज के नाम से जानते हैं। रजब महीना है तो रजब माह की एक से छः तारीख के मध्य यहाँ पर उर्स भरा जाता है दोस्तों। एक बात छूट गई थी, मैंने यहाँ पर इसको अलग से मेंशन कर दिया है दोस्तों। इसके अलावा एक चीज़ और मैं यहाँ पर नोट करना चाहूँगा, ये भी याद रखिएगा, दादाबाड़ी अजमेर में ही है। दादाबाड़ी, ये देखिएगा, ये एक समाधि स्थल है। दादाबाड़ी क्या है? एक समाधि स्थल है। और ये है किसका समाधि स्थल? जिन दत्त सूरी की स्मृति में है। जिन दत्त सूरी, जिन दत्त सूरी कौन थे? तो जिन दत्त सूरी थे जैन संत थे वल्लभ सूरी, उनके शिष्य हुआ करते थे। श्वेतांबर जो लोग होते हैं, श्वेतांबर जैन समुदाय से ये संबंधित था दोस्तों। इसके अलावा कुछ और याद रखना चाहें तो एक चीज़ याद आपसे पूछा जाए, राधा का मंदिर, तो वो भी कहाँ है? अजमेर में ही है। राधा का मंदिर भी अजमेर में ही है, इसको भी अच्छे से याद कर लीजिएगा दोस्तों। एक और आप याद रख सकते हैं नवग्रह मंदिर। नवग्रह मंदिर कौन सा है? यही है। और ये राज्य का एकमात्र मंदिर है। ये कैसा मंदिर है? एकमात्र मंदिर है जहाँ पर नौ ग्रह की अलग-अलग पत्थरों पर प्रतिमा बनी हुई है, अन्यथा आपको सभी एक ही जगह देखने को मिलती है। ये बात आप अपने अच्छे से दिमाग में इसको डाल लीजिएगा दोस्तों।
अजमेर संभाग के ब्यावर ज़िले को हम डिस्कस करने वाले हैं। ये हमारा ब्यावर ज़िला है जिसमें देखिएगा अजमेर संभाग के नागौर, अजमेर, केकड़ी की सीमा इसके साथ में लगती है दोस्तों। बिल्कुल नया ज़िला है, छोटा सा ज़िला है और जैसा अगर हम इसकी स्थापना की बात करें तो हमें अभी ये ज्ञात हो चुका है कि 7 अगस्त 2023 वो तारीख थी जब देखिएगा नए 19 ज़िलों का पुनर्गठन हुआ और काफ़ी नए ज़िले बने थे। उसी क्रम में जो है ब्यावर का गठन भी किया गया था दोस्तों। तो ब्यावर जो ज़िला है उसका गठन हमने किया अजमेर से, पाली से, भीलवाड़ा से और राजसमंद का जो पुनर्गठन है उसके बाद में उसके द्वारा जो है इसका गठन किया गया था। यहाँ देखिएगा इस ज़िले के अंदर छः उपखंड हैं और सात तहसीलें हैं। याद हमें यहाँ ये रखना है कि अजमेर भी है इसमें, पाली भी है, भीलवाड़ा है और राजसमंद, चार जिलों के हिस्सों को मिलाकर के पुनर्गठित करके ब्यावर जिले का गठन किया गया है। यहाँ ब्यावर में देखिए जेतारण, रायपुर, मसूदा, विजयनगर, बदनौर, टोडगढ़, ब्यावर, ये सभी स्थान हमें देखने को मिलते हैं दोस्तों। अगर हम बात करें ब्यावर की प्रमुख नदियों की तो लूणी, गुड़िया, बाजाकुड़ी और सुकड़ी नदियाँ जो हैं वो इसकी मुख्य नदियाँ रह जाती हैं दोस्तों। ब्यावर का जो क्षेत्र है दोस्तों, अपना ब्यावर का जो क्षेत्र है उसको मेरवाड़ा के नाम से जाना जाता था। किस नाम से जानते थे हम? पहले मेरवाड़ा के नाम से जानते थे दोस्तों। 1836 की अगर हम बात करने तो अजमेर के एक अतिरिक्त सहायक कमिश्नर थे कर्नल डिक्सन। कौन थे? कर्नल डिक्सन थे, जिन्होंने देखिए इस नगर की स्थापना की थी दोस्तों, याद रखिएगा इसी से। और थोड़ा सीमा की अगर हम बात करें ब्यावर की सीमा तो सात जिलों से छूती है। कौन कौन से हैं? ये रहा हमारा ब्यावर, एक नागौर से, दूसरी जोधपुर ग्रामीण से, तीसरी पाली से, चौथी राजसमंद से, पांचवी भीलवाड़ा से, छठी जो है हमारी केकड़ी से लगती है और सातवीं जो है वो अजमेर से लगती है। सात जिलों से जो है ब्यावर की सीमा लगती है। ये थोड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारा रह जाता है। अभी हमने इसकी बात की भी थी, कर्नल एरिक डिक्सन जो थे उन्होंने 1850 के मध्य में एक परकोटा बनाया और उसी के अंदर जो है ब्यावर नगर की स्थापना की थी। अगर संस्थापक की बात करें तो कर्नल एरिक डिक्सन का नाम इसके अंदर हमेशा आएगा, ये हमें अच्छे से याद रखना है। यहाँ देखिए ध्यान रखने वाली बात कि बर और शिवपुर घाट दर्रे पहले अजमेर में होते थे, अभी हमें उनको ब्यावर में याद रखना पड़ेगा। तो ऐसा क्वेश्चन आपसे पूछे जाने की स्थापना संभावना थोड़ी ज़्यादा है कि कौन सी चीज़ें यहाँ काफ़ी चेंज हुआ है। जो पहले अजमेर का या पाली का भाग हुआ करता था वो अब ब्यावर के अंदर आ गया है। बादशाह मेला की बात करें, काफ़ी इम्पोर्टेंट ये हमारा मेला रह जाता है। होली के त्यौहार पर किया जाने वाला मेला है, लगने वाला मेला है। और ये मेला कहाँ लगता है तो ये मेला हमारा ब्यावर में ही लगता है। ये लगता है अपना चैत्र कृष्णा प्रतिपदा को।
यानी होली के त्यौहार पर ये मेला हमारा लगता है। उसी के दूसरे दिन देखिए चैत्र कृष्णा द्वितीया को बादशाह की सवारी निकाली जाती है दोस्तों। इसमें कौन-कौन होते हैं, तो इसमें बीरबल होता है जो नृत्य करता है, भैरव होता है और एक होता है मयूर, ये सारे इसमें नृत्य करते हैं दोस्तों। टोडगढ़, टोडगढ़ काफ़ी इंपॉर्टेंट जगह है। टोडगढ़ को हम राजस्थान का मिनी माउंट आबू भी कहते हैं दोस्तों। टोडगढ़ को और क्या कहा जाता है, किस नाम से जाना जाता है, तो इसे हम मिनी माउंट आबू के नाम से जानते हैं। थोड़ा सा इम्पोर्टेंट हमारा टोडगढ़ रह जाता है। इसके बाद में कुछ ऐतिहासिक और या हम कहें कि औद्योगिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है, राजस्थान की पहली सूती वस्त्र की जो मिल लगाई गई थी, द कृष्णा मिल जिसका नाम था, वो भी ब्यावर का ही भाग है दोस्तों, ये याद रखना है। सीमेंट कंपनी थी भारत राजस्थान की पहली कंपनी थी श्री सीमेंट, उसका भी जो फैक्ट्री है वो यहीं लगा था। और मध्य अरावली यहाँ पर्वत भी है, तो मध्य अरावली की दो चोटियाँ हैं यहाँ पर, गोरामजी ब्यावर में है 934 मीटर और मोरामजी ये है, ये भी ब्यावर में है 933 मीटर, लगभग बराबर की सी रह गई दोस्तों। यहाँ एक हमें प्राचीन सभ्यता भी मिली है जिसे ओझियाना सभ्यता के नाम से जानते हैं। ब्यावर जिला है, उसके बदनौर के पास खारी नदी के तट पर हमें ये मिलती है। और ये जो ओझियाना सभ्यता है ये ताम्रयुगीन आहड़ सभ्यता के अंतर्गत आती है दोस्तों। बहुत ही फेमस हस्ती मीराबाई, भक्त मीरा को कौन नहीं जानता होगा। इनका जन्म चौदह सौ अठानवे में कुड़की गांव ब्यावर में ही हुआ था। ये थोड़ा सा अलग हमारा रह गया क्योंकि हमने अभी तक इसको पाली में याद किया हुआ था दोस्तों, तो इसलिए अच्छे से हमें ये याद रखना चाहिए। यहाँ से ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है क्योंकि थोड़ा सा चेंज हुआ है इसलिए। इसके अलावा यहाँ है नारायण सागर बांध, ब्यावर में खारी नदी पर बना है, जिसकी नींव 1955 में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा रखी गई थी। एक तालाब है यहाँ पर, बाटेलाव तालाब, जो ब्यावर में ही है। मसूदा, मसूदा राजस्थान में अजमेर के ब्यावर का एक गांव है जो पहला साक्षर गांव बना था दोस्तों। टोडगढ़ में दुर्ग भी है टोडगढ़ का, जिसे कर्नल टोड ने बनवाया था, इसलिए हम इसे टोडगढ़ कहते हैं। ये बोरासवाड़ा गांव स्थान पर है, इसलिए इसे जो है हम बोरासवाड़ा दुर्ग के नाम से भी जानते हैं दोस्तों। तो कुछ भी नाम आए, बात तो दोनों में से एक ही रहेगी, टोडगढ़ को कहीं या बोरासवाड़ा दुर्ग कहीं, दोनों हमारे लिए एक ही रहने वाला है। इसके बाद में देखिएगा एक फेमस युद्ध हुआ यहाँ पर, गिरी सुमेल युद्ध, या जिसे जेतारण का युद्ध भी कहते हैं। पंद्रह सौ चौवालीस में जेतारण पहले पाली में था, अभी यहाँ है, तो इसलिए याद रखिएगा। ये हुआ था 5 जनवरी 1544 को होने वाला युद्ध था। ये आपको याद होगा, थोड़ा सा नाम मैं यहाँ लिख देता हूँ, जेता और कुंपा के साथ में युद्ध हुआ था शेरशाह सूरी शेरशाह सूरी के साथ में हुआ था। और इसी में कहा था शेरशाह सूरी ने कि एक मुट्ठी भर बाजरे के लिए मैं हिंदुस्तान की बादशाहत को खो देता। ये इसीलिए थोड़ा सा फेमस रह जाता है दोस्तों। देवर भाभी की होली प्रसिद्ध है ब्यावर की। भैरव नृत्य भी ब्यावर में होता है। कब होता है? बादशाह बीरबल की सवारी जब निकलती है तो बीरबल द्वारा ये किया जाता है। <clears throat> मंदिरों में पीपलाज माता का मंदिर है ब्यावर में। कल्प वृक्ष ब्यावर में ही है। यहाँ बहुत समय पुराना कोई पेड़ होता है तो उसे हम कहते हैं कल्प वृक्ष। एडवर्ड कॉटन मिल, ये राज्य की दूसरी और सरकारी क्षेत्र की पहली सूती वस्त्र मिल थी। 1906 में इसे भी ब्यावर में ही लगाया गया था। संत दरियाव जी काफ़ी फेमस रहे। संत दरियाव जी का जो जन्म है वो भी जैतारण ब्यावर में ही हुआ था। देवमाली वो स्थान है जहाँ पर टोंक में ही है। देवमाली जो स्थान है ब्यावर में, सॉरी, इसमें देखिए देवनारायण जी का जन्म स्थान ही माना जाता है ब्यावर जिले के। ये देखिए मसूदा तहसील जो है ना, ब्यावर की मसूदा तहसील के पास में ही है देवमाली या देवमाली गांव है ये, जहाँ पर इनका जन्म हुआ था दोस्तों, ये याद रखना। एक मिशनरी स्टोन ये भी ब्यावर में ही निकलता है। एस्बेस्टोस ब्यावर के कोटड़ा में और नई खुर्द में निकलता है दोस्तों। एक दो चीज़ें और हम यहाँ पर अगर याद रखना चाहें तो कुशाल माता का मंदिर, कुशाल माता का मंदिर है, ये भी कहाँ है? बदनौर में है दोस्तों। ये भी कहाँ है? बदनौर में है। डिगी महादेव मंदिर भी आता है। एक और याद रखना चाहें तो विघ्नहर्ता मंदिर, विघ्नहर्ता मंदिर ये भी कहाँ है? टोंक में ही है दोस्तों, याद रखिएगा इनको। तो दोस्तों इतनी ही थी इम्पोर्टेंट बातें जो हमें याद रखनी थी। एक दो बातें और थोड़ा मुझे याद आ रहा है। एक देखिए नसवार, अब तो लेडीज़ कम सूंघती है, पहले बहुत आता था। सूंघनी नसवार जो है ना वो भी कहाँ की आती है? ब्यावर की फेमस है दोस्तों, है ना। एक यहीं से, हाँ एक और चीज़ आपकी ये रहेगी, आगी बाण। आगी बाण क्या है? एक समाचार पत्र था जो जयनारायण व्यास के द्वारा ब्यावर से ही प्रकाशित किया जाता था दोस्तों। तो दोस्तों ये है हमारा, ये था हमारा बदनौर ज़िला जो काफ़ी इम्पोर्टेंट है, सॉरी ब्यावर ज़िला जो काफ़ी इम्पोर्टेंट था। हमने अजमेर और ब्यावर ज़िले को अच्छे से अध्ययन कर लिया है। तीसरा हमारा इसका ज़िला है केकड़ी, जिसके विषय में आज हम अध्ययन करने वाले हैं। छोटा सा ज़िला है, यहाँ देखिएगा ये रहा हमारा केकड़ी। और इसके जो पड़ोसी ज़िलों की बात करें तो अजमेर आ गया, दूसरा टोंक आ गया, तीसरा शाहपुरा आ गया, एक भीलवाड़ा आ गया और एक हमारा आ गया ब्यावर। ये ज़िले हैं जो इसके पड़ोसी ज़िले रह गए।
अगर हम बात करें केकड़ी की, जिला केकड़ी, तो केकड़ी जो जिला है हमारा वो किस किस से मिलकर के बना है? अजमेर के केकड़ी, सावर, बिनाई, सरवाड़, टांटोटी तहसील और टोंक जिले की टोडाराय सिंह तहसील को मिलाकर के जो है इसको जो है बनाया गया है दोस्तों, ये याद रखिएगा। और केकड़ी की सीमा पांच जिलों से लगती है, यहाँ हम ये देख चुके हैं, केकड़ी अजमेर, टोंक, शाहपुरा, भीलवाड़ा और ब्यावर से सीमा बनाता है। केकड़ी की स्थापना सात अगस्त 2023 एक ही तारीख है। पुराने नाम की अगर हम बात करें, केकड़ी का पुराना नाम कौन सा था, तो पुराना नाम इसका आता है कनकवती। किस नाम से जाना जाता था ये? प्राचीन काल में कनकवती के नाम से जाना जाता था। ये कनकवती गुर्जर जाति की महिला थी जिसके नाम पर जो है ये नाम हमें देखने को मिलता है। कुछ ज़रूरी बातें जो चेंज हुई हैं, इंपॉर्टेंट है। संत पीपा टोंक में पढ़ते थे हम, ये अब केकड़ी में है। संत पीपा की तपोस्थली है जो अब केकड़ी में है। बीसलपुर बांध टोंक में पढ़ते थे, ये भी अब कहाँ है? केकड़ी में है। एनएच की बात करें तो केकड़ी से अभी फ़िलहाल कोई भी एनएच यहाँ से गुजरता नहीं है दोस्तों। सरवाड़ में तांबड़ा की खाने हैं। सरवाड़ जो है तांबड़ा उत्पादन के लिए जाना जाता है, यहाँ का प्रमुख खनिज रह गया। बिनाई बहुत इंपॉर्टेंट है, राज्य की पहली जो सरकारी सॉरी सहकारी समिति का निर्माण किया गया था वो यहीं किया गया था 1905 के अंदर। एक मथुराधीश मंदिर की बात करें तो वो भी सरवाड़ में ही है। इसके अलावा सरवाड़ कहाँ है? केकड़ी में है दोस्तों। इसके अलावा बीसलपुर कंजर्वेशन ये भी कहाँ है? केकड़ी में ही है। और कोड़ामार होली, होली पे जो होती है कोड़े मारे जाते हैं इसमें महिलाओं के द्वारा, ये भी बिनाई बिनाई अब केकड़ी में है दोस्तों, ये याद रखना। एक मेहरकला गांव है यहाँ पर जहाँ टोकरी, सारा गांव जो है वो टोकरी बनाने का कार्य किया करता है, ये याद रखिएगा। ये गांव जो है ये हमारा रह गया टोडा राय सिंह जो आपकी तहसील रहेगी, उस तहसील का एक गांव है मेहरकला। बुद्ध सागर ये भी टोडा राय सिंह में है, यहाँ पर फिश एक्वेरियम भी है। बुद्ध सिंह जो थे महाराजा बुद्ध सिंह, उन्हीं के नाम पर ये एक सरोवर या सागर बनाया गया है। बूंदी के नरेश थे ये बुद्ध सिंह। बुद्ध सिंह कौन से हैं? बूंदी वाले हैं, जिनके नाम पर इसका ये निर्माण हुआ है। सरवाड़ का किला कहाँ है? सरवाड़ में ही है। और एक आ गया हमारा ख्वाजा फ़खरुद्दीन चिश्ती की दरगाह है, वो भी कहाँ है? सरवाड़ में ही है। बल्लू बावड़ी, ये भी याद रखिएगा, बल्लू बावड़ी कहाँ है? बल्लू बावड़ी का निर्माण कहा जाता है, एक राक्षस हुआ करता था बल्लू राक्षस, बल्लू राक्षस, उसके द्वारा जो है इसका निर्माण किया गया था। कहते हैं कि इसका जो पानी है वो रंग बदलता रहता है दोस्तों। एक चौंसठ जोगनी का मंदिर है सरवाड़ केकड़ी में ही। लाला पठान का किला या दुर्ग कहाँ है, ये भी केकड़ी में है। अंगारों की होली कहाँ खेली जाती है, तो ये भी केकड़ी में ही खोली जाती है। इसके अलावा एक रानी जी का कुंड, कौन सा कुंड है दोस्तों? रानी जी का कुंड जो कौन सी है, हाड़ी रानी का कुंड है। कौन सी रानी का कुंड है? हाड़ी रानी का कुंड है। ये देखिएगा टोडा राय सिंह के ही एक चुड़ावत राजा हुआ करते थे, रतन सिंह, रतन सिंह थे। उन्होंने ही अपनी हाड़ौती रानी के स्नान करने के लिए जो है इसका निर्माण करवाया था और इसीलिए इसका नाम रानी जी की कुंड या फिर हाड़ी रानी का कुंड हम इसे कह देते हैं। ये एक ही है दोस्तों। तो बिल्कुल छोटा सा जिला था, अब इसमें तो क्या ज़्यादा हम कहाँ से बढ़ाए, लेकिन जो भी इम्पोर्टेंट चीज़ें थी वो सारी हमने अच्छे से डिस्कस कर ली है। मुझे उम्मीद है क्लास आपको अच्छी लगी होगी। सच में अच्छी लगी हो तो प्लीज़ दोस्तों के साथ में शेयर ज़रूर कीजिएगा। हम पढ़ रहे थे अजमेर संभाग को। अजमेर संभाग के जो ज़िले हम पढ़ चुके हैं वो है हमारे अजमेर, ब्यावर और केकड़ी। ये तीन ज़िले हम पढ़ चुके हैं। चौथा ज़िला टोंक है जिसके विषय में हम आज अध्ययन करने वाले हैं। ये हमारा टोंक ज़िला है दोस्तों, जिसके विषय में आज हमें पढ़ना है। ये काफ़ी पुराना ज़िला है और बहुत सारी चीज़ें यहाँ की इम्पोर्टेंट हैं। यहाँ अगर हम देखें टोंक की बात करें तो इसे जो कहा जाता है उपनाम आता है इसका नवाबों की नगरी। अगर आपसे पूछा जाए कि नवाबों की नगरी हम किसे कहते हैं तो टोंक को ही कहते हैं दोस्तों। अगर आकृति की बात करें तो इसकी आकृति कैसी है, एच के समान है या डमरू के समान, लेटे हुए एच के समान, ठीक है ना, जैसे ये अपने एच इसको कह सकते हैं, इस तरह की आकृति इसमें बनती है दोस्तों। तो आकृति किसके समान है, एच के समान। अलग है क्वेश्चन, इसलिए मैंने बात की इसके विषय में। और यहाँ इसके उपनामों के विषय में बात करें तो रेड है, नवाबों की नगरी है, नमदों का शहर, नमदे यहाँ पर बहुत ज़्यादा बनते हैं। प्राचीन भारत का टाटा नगर कहते हैं हम इसको, प्राचीन भारत का टाटा नगर। राजस्थान का लखनऊ, जैसे लखनऊ नवाबों की नगरी है वैसे ही श्री रानी की नगरी भी कहते हैं। मीठे खरबूजे, यहाँ पर खूब खरबूजे होते हैं, इसलिए मीठे खरबूजों का चमन भी कहते हैं। अदब का गुलशन, अदब इसमें ज़्यादा है इसलिए अदब का गुलशन भी हम इसे कहते हैं दोस्तों। अगर हम इसकी स्थापना की बात करें तो स्थापना के विषय में दो नाम हमारे पास में आते हैं। वीर विनोद के अनुसार हम बात करें तो राम सिंह ने बनाया था, और वैसे जो हम कहते हैं अमीर खां पिंडारी के द्वारा जो है इसका स्थापना हम अपने मानते हैं। पड़ोसी जिले इसमें आठ हैं, कौन कौन से हैं यहाँ देखें एक बार। ये हमारा टोंक रह गया, तो एक तो हमारा आ गया जयपुर ग्रामीण, एक दौसा के साथ इसकी सीमा लगती है यहाँ पर, एक सवाई माधोपुर से लगती है, एक इसकी बूंदी से लगती है, एक इसकी शाहपुरा से लगती है, एक इसकी केकड़ी से लगती है, एक इसकी अजमेर से लगती है और एक इसकी दूदू से लगती है। इतने ज़िलों से जो है इसकी सीमाएं लगती हैं।
ये अगर रियासत काल की बात करें तो हमारे राजस्थान की एकमात्र मुस्लिम रियासत अगर कोई हुआ करती थी तो यही थी मुस्लिम रियासत, एकमात्र टोंक को ही अपने मानते हैं दोस्तों। इसके बाद में देखिएगा सर्वप्रथम शिकार एक्ट, सर्वप्रथम शिकार एक्ट जो है वो कहाँ लाया गया है? तो शिकार एक्ट भी सबसे पहले टोंक में ही लाया गया था। कसरे इल्म क्या है? कसरे इल्म है अरबी फारसी शोध संस्थान, या हम यूँ बात करें अरबी फारसी शोध संस्थान कहाँ है? वो तो वो टोंक में है। अरबी फारसी शोध संस्थान कहाँ है? टोंक में है। और इसी का उपनाम आता है कसरे इल्म। इसी को हम क्या कहते हैं? कसरे इल्म के नाम से भी जानते हैं दोस्तों। इसकी स्थापना हुई थी 4 दिसंबर 1978 को। किसकी? अरबी फारसी शोध संस्थान जो है इसकी स्थापना इस समय की गई थी। यहाँ है वनस्थली विद्यापीठ निवाई टोंक में। बहुत ही ये हम कहें महिलाओं की शिक्षा के लिए जो है, लड़कियों की शिक्षा के लिए बहुत ही अच्छा महाविद्यालय हम कहते हैं। यह निवाई टोंक में स्थित है। अगर हम इसकी स्थापना की बात करें तो इसकी स्थापना जो की गई थी हीरालाल शास्त्री का नाम आता है इसमें, हीरालाल शास्त्री और उनकी पत्नी रतन शास्त्री के द्वारा जो है इसकी स्थापना की गई थी 1935 में। 1935 के अंदर इसकी स्थापना की गई थी। उसका पुराना नाम जो था वो था शांतिबाई कुटीर। पुराना नाम क्या था? शांतिबाई कुटीर हुआ करता था। और अभी हम इसे क्या कहते हैं? वनस्थली विद्यापीठ के नाम से जानते हैं दोस्तों। और यहाँ क्या है? केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान केंद्र अविका नगर टोंक में है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, बहुत ही अच्छा और बहुत ही इम्पोर्टेंट ये हमारा क्वेश्चन रह जाता है। उन्नीस सौ बासठ में इसकी स्थापना की गई थी। एक यहाँ पर है किला, किले की बात करें तो अमीरगढ़, जिसके निर्माता भोला ब्राह्मण को माना जाता है। छोटा किला है, इतना कोई इम्पोर्टेंट तो नहीं है। काकोड़ का किला, जिसका प्राचीन नाम कनकपुरा भी है दोस्तों, काकोड़ का किला भी यही है। लावा यही था। लावा कौन सा है? तो लावा राजस्थान का एकमात्र ठिकाना। जब राजस्थान का एकीकरण हो रहा था तो हम बात कर रहे हैं कि लावा का क्या था, राजस्थान का एकमात्र ठिकाना हुआ करता था, वो ठिकाना भी यहीं पर रह गया दोस्तों। एक यहाँ की बहुत ही प्रसिद्ध शैली है, चार बेंच शैली टोंक है, जिसके जन्मदाता करीब खां को माना जाता है। एक नवाब हुआ करते थे फैजुल्ला खां। कौन से खां? फैजुल्ला खां हुआ करते थे, जिसके समय में जो है ये प्रसिद्ध हुआ और इसके प्रवर्तक जो है अब्दुल करीम खां को ही माना जाता है। करीब खां या करीम खां जैसा भी नाम है उसको देख लीजिएगा, एक ही होगा।
एक यहाँ पर सभ्यता भी मिली है, पुरानी सभ्यता, नगर सभ्यता टोंक में ही है। नगर सभ्यता कहाँ की जानी जाती है? टोंक की जानी जाती है नगर सभ्यता। इस सभ्यता का अन्य नाम खेड़ा सभ्यता भी है, खेड़ा सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। इसी को कहा जाता है मिर्ची मंडी। अगर आपसे पूछा जाए मिर्च मंडी कहाँ है तो मिर्च मंडी टोंक में है। मांडकला गांव है, काफ़ी फेमस है, ये भी मिनी पुष्कर के नाम से जाना जाता है मांडकला गांव। और मांडकला गांव जो है वो मांडव्य ऋषि की तपोस्थली है, इसलिए इम्पोर्टेंट हो जाता है दोस्तों। असीरगढ़ या पचेवर का किला कहाँ है तो वो है टोंक में। यहाँ बांध हैं दो मुख्यतः, टोरडी सागर है, गलवा है और मासी बांध है। अगर आपसे पूछा जाए जालंधरनाथ की गुफा कहाँ है तो वो भी टोंक में ही है दोस्तों। देवली एक सैनिक छावनी हुआ करती थी अठारह सौ सत्तावन के समय, वो भी टोंक में ही है। राजस्थान राज्य में सबसे पहले अगर राजकीय बस सेवा का प्रारंभ हुआ कहीं तो वो भी कहाँ हुआ था? टोंक में ही हुआ था। एक दड़ा महोत्सव यहाँ पर होता है मकर संक्रांति पर। दड़ा देखिएगा, कोई पुराने लोग होंगे तो वो जानते होंगे, दड़ी कहते थे। दड़ी मतलब कपड़े से बांध बांध करके एक गोल जो है गेंद बनाई जाती थी, फिर उसको एक दूसरे को मारते थे। देवनारायण जी का मेला कहाँ लगता है? देवधाम जोधपुरिया में लगता है। ये भी कहाँ है? टोंक में ही है दोस्तों। सुनहरी कोठी कहाँ है? सुनहरी कोठी भी टोंक में ही है, ये भी काफ़ी सुंदर है। सुनहरी कोठी, सुनहरी कोठी कहाँ है? टोंक में है। अगर इसकी थोड़ी और डिटेल में जाएं तो इसका जो निर्माण है वो 1824 में जो है नवाब अमीर खां हुआ करते थे, नवाब अमीर खां थे, उनके द्वारा जो है इसका निर्माण प्रारंभ, प्रारंभ करवाया गया था दोस्तों, है ना। इसमें सोने का बहुत सारा कार्य किया गया है, इसलिए हम इसे कहते हैं दोस्तों। गोकर्णेश्वर मंदिर कहाँ है? गोकर्णेश्वर मंदिर भी कहाँ है? यही है, टोंक में ही। एक त्रिवेणी संगम, त्रिवेणी हम जानते हैं तीन नदियों का जहाँ संगम होता है, तो बनास, डाई और खारी, राजमहल टोंक में ही जो है इन तीनों का संगम होता है दोस्तों। उणियारा चित्रशैली है यहाँ की, काफ़ी फेमस है ये भी। उणियारा चित्रशैली कहाँ की है? तो उणियारा चित्रशैली दोस्तों टोंक की है, ये भी आप अच्छे से याद रखिएगा, याद रह जाएगा, वैसे इतना मुश्किल नहीं है। दामोदर दास व्यास, जिसे राजस्थान का लौह पुरुष कहा जाता है, ये भी यहीं से संबंधित थे। एक मिनी गोवा का नाम आता है बड़ोला गांव के लिए। मिनी गोवा कौन सा है? बड़ोला गांव है। ये गांव जो है वो नारियल की खेती के लिए प्रसिद्ध है, यहाँ पर नारियल की खेती होती है और कुछ कुछ लुक वैसा रह गया तो इसलिए टोंक कृषि विभाग जो है इसे मिनी गोवा के रूप में विकसित कर रहा है।
जल मंदिर की बात करें तो जल मंदिर कहाँ है? जल देवी का मंदिर राजस्थान के टोंक जिले में बावड़ी गांव में है। ये मंदिर किसको समर्पित है? जल देवी को समर्पित ये मंदिर है, जल देवी को ही समर्पित है। लगभग ढाई सौ साल पुराना है। तो ऐसा माना जाता है कि ये कोई कुएं के अंदर एक मूर्ति मिली थी, उस मूर्ति पर को जो है यहाँ स्थापित कर दिया गया, तो उसे ये जल मंदिर के रूप में जाना जाता है। एक डिगी कल्याण जी का मेला लगता है मालपुरा टोंक में, डिगी कल्याण जी का मेला। इसके अलावा मुबारक महल है, वो भी कहाँ है? टोंक में ही है। मुबारक महल टोंक में है। और नमदे और जरियों के लिए विशेषता जाना जाता है टोंक। यहाँ के प्रमुख खनिज की बात करें तो वो भी कौन सा रह गया? टोंक रह गया। इसके अलावा एक दो बातें और हैं महत्वपूर्ण जो हमें जाननी चाहिए, उनके विषय में भी मैं बात करना चाहूँगा। तो संत धन्ना जाट, संत धन्ना जाट का नाम आपने सुना होगा। संत धन्ना जाट वो व्यक्ति थे जिन्होंने, वो संत थे जिन्होंने राजस्थान में धार्मिक आंदोलन की शुरुआत की थी, श्री गणेश किया था। और इनका जन्म भी जो हुआ था टोंक में ही हुआ था, धुवन गांव में। ये भी याद कर लीजिएगा, टोंक के धुवन गांव में ही इनका जन्म भी हुआ था दोस्तों। और कुछ अगर आप याद करना चाहें तो आप कर सकते हैं इंदिरा रसोई, हालांकि अब तो इनका नाम ही चेंज हो गया तो पुरानी सरकार के क्वेश्चन आने की संभावना कम रह जाती है, लेकिन फिर भी आप याद कर लीजिएगा। इंदिरा रसोई योजना कौन सी वाली? ग्रामीण, जो ग्रामीण रसोई योजना है उसकी शुरुआत भी 10 सितंबर 2023 को जो है वो यहीं से हुई थी दोस्तों। ये भी एक अलग प्रश्न था। एक और नाम आप याद रख सकते हैं, कर्पूर चंद्र कुलिश। पत्रकारिता में बहुत अच्छा इनका नाम आता है। तो इनका जो जन्म हुआ था 20 मार्च 1926, इनका भी जन्म कहाँ हुआ था दोस्तों? टोंक में ही इनका जन्म माना जाता है। इन्होंने लगभग ये माना जाता है 1956 के आसपास सांध्य दैनिक के रूप में राजस्थान पत्रिका की शुरुआत की थी और आज आप जानते हैं सबसे बड़ा अखबार के रूप में राजस्थान में देखा है, देखा जाता है इसको, बहुत इंपॉर्टेंट रूप में इसको देखा जाता है। इसके अलावा एक और खूबसूरत स्मारक है यहाँ पर, हाथी बाटा। ये भी कहाँ है? हाथी बाटा भी टोंक में ही है, ये भी आप याद रख सकते हैं। एक जामा मस्जिद अमीर खां के द्वारा ही बनाई गई है, अमीर खां के द्वारा बनाई गई जामा मस्जिद भी यहाँ पर आपको मिल जाएगी। डिग्गी कल्याण जी का मेला आपने पढ़ चुके हैं। तो एक मुबारक महल ये भी है यहाँ पर, मुबारक महल टोंक में है। और ये सुनहरी कोठी जिसकी अपने बात करें, उस सुनहरी कोठी के परिसर में ही आपको मिलेगा मुबारक महल।
ठीक है, तो दोस्तों ये थी हमारी इम्पोर्टेंट जानकारी कौन से ज़िले के विषय में, अजमेर संभाग के टोंक के विषय में जो भी इम्पोर्टेंट चीज़ें थी वो हमने सारी अच्छे से डिस्कस कर ली हैं। तो अजमेर संभाग के जो ज़िले हैं हमने अजमेर, ब्यावर, केकड़ी, टोंक सभी अच्छे से डिस्कस कर लिए हैं। आज की इस वीडियो में हम नागौर डिस्ट्रिक्ट को डिस्कस करने वाले हैं। काफ़ी बड़ा संभाग है, सात ज़िले इसमें हैं। ये थोड़ा बड़ा है, ये बाकी दो तो थोड़े छोटे ही हैं, अभी नए बने हैं इसलिए। यहाँ देखिएगा अजमेर संभाग की बात करें तो एक तो अजमेर है, दूसरा नागौर, तीसरा डीडवाना कुचामन, चौथा ब्यावर, पांचवा केकड़ी, छठा टोंक और सातवां शाहपुरा। ये सात जिले हमें यहाँ पर अच्छे से देखने हैं। बहुत इंपॉर्टेंट संभाग है, यहाँ से क्वेश्चन आने की संभावना भी ज़्यादा रहती है। तो चलिएगा चलते हैं सीधा नागौर ज़िले पे। नागौर ज़िले का ये नक्शा आपको दिखाई दे रहा होगा, ये हमारा रह गया नागौर ज़िला। अजमेर संभाग का कौन सा ज़िला रह गया? नागौर ज़िला। तो यहाँ सबसे पहले हम बात करें कि इसके उपनाम कौन से हैं। उपनाम यानी किन्हें, किन और अन्य नामों से हम इसे जानते हैं किसी न किसी विशेषता के कारण। दोस्तों उपनाम का तात्पर्य होता है किसी में कोई विशेष चीज़ हमें दिखाई देती है तो उस हिसाब से हम उसका नाम रख देते हैं। जैसे जयपुर के अंदर क्या है, सभी बिल्डिंगें गुलाबी हैं इसलिए हम उसको पिंक सिटी बोल देते हैं, और Jaisalmer में <clears throat> गोल्डन सिटी बोल देते हैं क्योंकि वहाँ पर सभी सोने जैसे पीले पत्थर के मकान बने हुए हैं। तो उसी प्रकार से उपनाम होते हैं। यहाँ हम बात करें नागौर ज़िले की तो नागौर ज़िले में धातु का काफ़ी काम होता है, इसलिए हम राजस्थान का धातु नगर अगर किसी को कहें तो वो कौन सा रह गया? नागौर ज़िला हमारा रह गया। नागौर को हम क्या कहते हैं? धातु नगर। इसके अलावा यहाँ औजार काफ़ी बनते हैं, लोहे के औजार बनते हैं, इसलिए हम इसे औजारों की नगरी भी कहा करते हैं दोस्तों। तो ये उपनाम हुए, आज के संदर्भ में होते हैं उपनाम। अगर हम प्राचीन नामों की बात करें तो ये विभिन्न कालों में विभिन्न नामों से जाना जाता रहा है, ऐतिहासिक दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण रहा है दोस्तों। प्राचीन नाम में अगर हम बात करें तो एक नाम हमारे पास में आता है नागपुर, इसे नागपुर कहा जाता था। और जब हम राजपूत काल पढ़ते हैं तो वहाँ पर आपको ये अहिछत्रपुर के रूप में देखने को मिलता है दोस्तों। इसके अलावा देखिएगा अनंत गोचर के नाम से जाना जाता था। और महाभारत काल की अगर हम बात करें तो महाभारत काल में इसे जांगल प्रदेश के नाम से जाना जाता था। किस नाम से? जांगल प्रदेश के नाम से जाना जाता था। और चौहानों का जो काल था, चौहानों के काल में इसे सपाद लक्ष्य के नाम से जाना जाता था दोस्तों। तो इसके प्राचीन नाम यहाँ क्वेश्चन बन सकता है। अहिछत्रपुर नागौर के लिए काम आता है, जिस समय की राजधानी भी हुआ करती थी सपाद लक्ष्य की। यहाँ जो महाभारत काल है उस काल में इसे जांगल प्रदेश कहते थे। चौहानों के काल में हम इसे सपादलक्ष के नाम से भी जानते थे दोस्तों। तो ये तो हुए दोस्तों नाम से संबंधित। इसके अलावा अगर हम बात करें इसके संस्थापक की, तो इसका संस्थापक कौन रहा है, तो इसका सबसे पहले संस्थापकों के रूप में नाम आता है नागा राजपूत का। नागा राजपूत थे इसके संस्थापक। और किसके अनुसार, the imperial gazetteer of India 1908 के अनुसार जो है नागा राजपूत शासक जो है इसके संस्थापक माने जाते हैं। अब एक इम्पोर्टेंट बात जहाँ से क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं, कितने जिलों से सीमा लगती है? सात जिलों से सीमा लगती है। कौन कौन से हैं? चूरू है और डीडवाना कुचामन है, अजमेर है, ब्यावर है और जोधपुर ग्रामीण है, phalodi है और देखिए बीकानेर है। देखें सच में लगती भी है या नहीं लगती। तो नंबर एक की बात हमने की थी, चूरू जिले की सीमा यहाँ से लगती है, ये वाली सीमा, इतनी सीमा, ये देखिए ये सीमा इसके साथ में लगती है। और उसके बाद में देखिएगा जब हम बात करें दूसरी, तो दूसरी सीमा लगती है डीडवाना कुचामन से। ये इतनी लंबी सीमा, काफ़ी लंबी सीमा है ये, और डीडवाना कुचामन से लगती है। उसके बाद में यहाँ देखिएगा ये जो हिस्सा रह गया हमारा, ये किसके साथ में लगता है? तीसरे ज़िले अजमेर के साथ में। ये जो हिस्सा हमारा इतना रह गया, ये चौथे ज़िले के रूप में ब्यावर से लगती है। और ये हमारी सीमा रह गई जोधपुर ग्रामीण की, ये पांचवी सीमा है, इसके साथ में लगता है। एक छठा जिला हमारा phalodi यहाँ से लेकर यहाँ तक हो गया, और फिर हमारा एक जिला रह गया बीकानेर जिला। ये हमारा कौन सा जिला रह गया? सातवां जिला रह गया। तो इस प्रकार से हम देखें सात जिलों की सीमाएं जो हैं वो इसके साथ में लगती है। कौन कौन सी? चूरू है और डीडवाना कुचामन है, अजमेर है, ब्यावर है, जोधपुर ग्रामीण है, phalodi है और बीकानेर है दोस्तों। अब हम बात करें कि इसकी आकृति लगभग वृत्ताकार है दोस्तों। कौन सी है? वृत्ताकार। देखो लगभग हम ऐसा कह सकते हैं कि इसकी आकृति कैसी है? वृत्ताकार है, यानी एक गोले के समान है। बिल्कुल पूरी तरह से तो नहीं है, थोड़ा सा गोला इधर, अगर ये वाली जगह हम उठा के यहाँ डाल दें तो पूरा ही गोला बन जाता है। पूछा जा सकता है कई बार ऐसे क्वेश्चन भी, उटपटांग क्वेश्चन बोलते हैं, इनको पूछ लेता है। अगर हम भौतिक दृष्टि से देखें, भौतिक विशेषताओं के आधार पर, तो ये जो हमारे भारत का थार का मरुस्थल है ना, थार के मरुस्थल का ही भाग आता है। लेकिन इसका तीन चौथाई भाग जो है वो अर्ध मरुस्थलीय है, ये पूरी तरह से मरुस्थलीय नहीं है। हालांकि ये थार के मरुस्थल का भाग है, लेकिन ये पूरी तरह से देखिएगा मरुस्थल नहीं है। इसका तीन चौथाई भाग अर्ध मरुस्थलीय है। इसमें काफ़ी स्थानों पर आपको पहाड़ियाँ भी देखने को मिल जाएगी। आगे देखेंगे कौन कौन सी पहाड़ियाँ यहाँ पर होती हैं। और यहाँ जलवायु की बात करें तो शुष्क प्रकार की जलवायु यहाँ पर पाई जाती है। रियासत काल में बात करें तो नागौर जो है पहले किसका भाग हुआ करता था मेरे प्यारे दोस्तों? जोधपुर रियासत का ही भाग हुआ करता था स्वतंत्रता प्राप्ति से पहले।
इसके बाद में देखिएगा चौहान वंश के संस्थापक थे वासुदेव। I hope ये चीज़ आपको याद होगी। चौहान वंश के संस्थापक थे वासुदेव और इनकी प्रारंभिक राजधानी जो है वो कौन सी हुआ करती थी? अहिछत्रपुर। यही अभी हमने बात भी की थी। फसलों की बात करें, तिल, याद रखिएगा तिल सबसे ज़्यादा कहाँ होता है? नागौर में तिल का उत्पादन होता है। हरी मेथी, पान मेथी, कसूरी मेथी, ये सभी एक जैसे से ही नाम है। कसूरी मेथी, इन सभी का उत्पादन जो है वो नागौर में ही होता है। कड़ी वगैरह में आपने इसका यूज़ किया होगा, तो ये खुशबूदार होती है, इसलिए इसका उपयोग किया जाता है। तो ये नागौर से होती है। इसके अलावा धातु की बात करें तो टंगस्टन धातु या खनिज जो है इसका सर्वाधिक उत्पादन भी कहाँ से होता है दोस्तों? नागौर से ही होता है। और टंगस्टन की जो भारत की सबसे बड़ी खान है वो कौन सी है? वो हमारी रह गई डेगाना। इसके बाद में नागौर का एक और स्थान काफ़ी इम्पोर्टेंट है लोक देवता के लिए, पीपासर। पीपासर देखिए बिश्नोई संप्रदाय के जो प्रमुख देवता हैं, संस्थापक हम कह सकते हैं, जाम्भोजी हैं। और जाम्भोजी का जो जन्म स्थान रहा है वही कौन सा है? पीपासर है। इसके अलावा यहीं का एक और स्थान है रोटू, रोटू नागौर में ही है। और यहाँ देखिएगा जाम्भोजी का सत्संग स्थल है जहाँ वो सत्संग किया करते थे दोस्तों। तो एक जो लोक देवता यहाँ पर काफ़ी प्रसिद्ध लोक देवता है जाम्भोजी आगे। दूसरे लोक देवता देखिएगा कौन से आगे, तेजाजी लोक देवता भी यहाँ पर आगे। तेजाजी का जन्म स्थल खड़नाल, जिसको कई जगह आपको खड़नालिया लिखा हुआ भी मिल जाएगा, ये भी कहाँ है? नागौर में ही है। तो दूसरे जो देवता हैं वो कौन से रह गए हमारे? दूसरे देवता को भी मैं यहाँ लिख देता हूँ, दूसरे हैं तेजाजी। दो लोक देवताओं का जन्मस्थल है दोस्तों, कौन सा? नागौर। इसके बाद में गोटन जो है ये नाम जाना जाता था सफ़ेद सीमेंट के कारखाने के लिए। पहले ये क्वेश्चन बहुत आता था कि सफ़ेद सीमेंट का कारखाना कहाँ है, कहाँ है। आज उसका पूछे तो वैसे कोई औचित्य नहीं रह जाता, क्योंकि ये उस समय जब लगा था ये पहला कारखाना हुआ करता था और काफ़ी लंबे समय तक एक ही रहा, इसलिए जो है गोटन सफ़ेद सीमेंट के लिए जाना जाता है। एक और इम्पोर्टेंट बात परिवहन की दृष्टि से हम देखें तो रेल बस, यहाँ ध्यान दीजिएगा हम किसकी बात करें, रेल बस की। और वो भी कौन सी, भारत की जो पहली रेल बस सेवा है वो मेड़ता यानी मेड़ता सिटी से मेड़ता रोड के मध्य शुरू की गई थी दोस्तों। यानी एक ही डब्बा गाड़ी का आप देखेंगे दोनों तरफ इंजन होता है, किधर भी वो जा सकता है अपने हिसाब से। तो 12 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे को जो है ये मेड़ता शहर से मेड़ता रोड के मध्य शुरू की गई थी। अब एक हमारे भारतीय संविधान की कहें और राजनीति की कहें, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण की कहें, तो सबसे बड़ी जो बात थी पंचायती राज। तो नागौर पंचायती राज के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को बगदरी नागौर का वो गांव है जहां से जवाहरलाल नेहरू उस समय के प्रधानमंत्री हुआ करते थे, उन्होंने पंचायती राज की शुरुआत की थी दोस्तों। तो पंचायती राज की शुरुआत भी कहाँ से हुई है? बगदरी नागौर से ही हुई है। कुछ ऐतिहासिक युद्ध भी यहाँ पर हुए हैं, साहिबा या पाहिबा का युद्ध जो राव मालदेव और राव जैतसी के मध्य हुआ था पंद्रह सौ इकतालीस बयालीस के मध्य। क्या हुआ, कैसे हुआ, वो कारण हम यहाँ डिस्कस नहीं करेंगे, ये इतिहास का मैटर है, वहाँ हम इसको अच्छे से पढ़ेंगे। दूसरा है मतीरे की राड, ये भी काफ़ी ज़्यादा फेमस है। एक मतीरे की को लेकर के सीमा से संबंधित झगड़ा इनका आपस में हो गया था, कर्ण सिंह और अमर सिंह राठौड़ का, और किसानों के द्वारा जो मतीरे को लेकर के जो विवाद हुआ उसमें युद्ध हो गया, तो उसके लिए ये जाना जाता है दोस्तों सोलह सौ चौवालीस में। फिर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्थान है नागौर का खींवसर। खींवसर में क्या है, एक तो खींवसर का किला है और खींवसर वो स्थान है जहां महावीर स्वामी ने चातुर्मास चार माह का समय बिताया था और ये वो स्थान भी है जहां पर मुगल सम्राट औरंगजेब भी ठहरे हुए थे दोस्तों। एक महोत्सव भी यहाँ मनाया जाता है, मीरा महोत्सव। ये कहाँ होता है? मेड़ता में होता है, नागौर के मेड़ता सिटी में। गोठ मांगलोद नागौर का स्थान है। यहाँ एक बहुत ही फेमस मंदिर है, दधिमती माता का मंदिर, और ये प्रतिहार कालीन है, गुर्जर प्रतिहार जो हुआ करते थे, और महामारू शैली का ये एक प्रसिद्ध मंदिर रह जाता है दोस्तों। मेड़ता नागौर के अंदर ही एक और मंदिर है जिसका नाम है चार भुजानाथ का मंदिर। इसकी जो स्थापना है वो राव दूदा के द्वारा की गई थी दोस्तों। मेड़ता में एक और मंदिर है भंवाल माता का मंदिर, बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी, भंवाल गांव में लगता है। नवरात्रा जब आता है उसमें शायद सातवें आठवें नवरात्रे को, आठवां है शायद, देख लीजिएगा उसको, मेरे तो आठवां ही याद है। आठवें नवरात्रे के आसपास जो है वो इसका मेला भरता है दोस्तों। कब कब भरता है अगर आपको मिले तो फिर उसका कमेंट कर दीजिएगा भाई दोस्तों। संत काजी हमीदुद्दीन नागौरी की दरगाह, ये भी कहाँ है? नागौर में ही है। हरिराम बाबा का एक मंदिर है झोरड़ा गांव नागौर के अंदर, ये भी काफ़ी फेमस स्थान रह जाता है। पशु मेले के लिए नागौर बहुत ज़्यादा जाना जाता है क्योंकि सर्वाधिक पशु मेले दोस्तों लगते ही नागौर में है। मालासर गांव है नागौर का जहां रामदेव पशु मेला लगता है दोस्तों। नागौर दुर्ग, नागौर दुर्ग जो बना हुआ है राजपूत शैली और मुगल शैली, इन दोनों से मिलकर के बना हुआ दुर्ग है नागौर दुर्ग। और ये जहाँ देखिएगा अमर सिंह राठौड़ की छतरी कहाँ है? नागौर में है। नागौर से गहरा संबंध अगर कहें शासक तो अमर सिंह राठौड़ थे, तो अमर सिंह राठौड़ की छतरी कहाँ है? नागौर में है। हस्त औजारों के लिए अभी हमने कहा ना, औजारों, हाथ से बने औजारों के लिए जाना जाता है नागौर।
रोटू जो है हमने कहा था सत्संग स्थल भी था जाम्भोजी का, तो रोटू एक संरक्षित क्षेत्र भी है शिकार के लिए। ये 2012 में बनाया गया था। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा संरक्षित क्षेत्र माना जाता है। नागौर का एक गांव है वरुण गांव, और वरुण गांव बहुत ही फेमस है। किसके लिए? बकरियों के लिए जाना जाता है दोस्तों। मीराबाई का लालन पालन जो है वो भी कहाँ हुआ था दोस्तों? मेड़ता सिटी में ही हुआ था, ये भी इंपॉर्टेंट है। कुराड़ा गांव, कुराड़ा गांव नागौर का कुराड़ा गांव, अगर पूछा जाए कि कुराड़ा गांव इंपॉर्टेंट है या कुराड़ा गांव का संबंध निम्न में से किस चीज़ के साथ में है, तो ये एक प्राचीन स्थल है और ये पुरातात्विक स्थल है। ताम्रपाषाण कालीन सभ्यता के अवशेष हमें यहाँ पर मिलते हैं दोस्तों। ऐसा ही एक पुरापाषाण कालीन स्थल भी हमें मिला है जायल के अंदर, ये भी कहाँ है? नागौर में ही है। जैसा भी हमने कहा पशु मेला लगता है सबसे ज़्यादा यहाँ पर, तो नाथूराम मिर्धा पशु मेला ये भी नागौर में ही लगता है। और नागौर दरबार अकबर ने लगाया था, जहाँ पर अधिकतर राजपूत शासकों ने जो है वो राजस्थान के शासकों ने अकबर की अधीनता स्वीकार की थी, तो नागौर दरबार 1570 में लगा था यहीं पर। लाखोलाव तालाब ये कहाँ है? ये भी नागौर में है। जीरा मंडी के लिए कौन सा स्थान जाना जाता है, फेमस है हमारा मेड़ता सिटी। <clears throat> नागौरी बैल, देखिएगा नागौरी बैल बहुत ही ज़्यादा फेमस, बहुत ही मजबूत बैल होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट बैल है दोस्तों, यानी मेरे को बहुत ही काम का है ना, शक्तिशाली बैल माना जाता है। तो बाजाबास गांव जो है वो नागौरी बैलों के लिए जाना जाता है। शंभू दयाल सिंह हवलदार ये कौन थे? तो ये वो वीर व्यक्ति थे जिन्हें राज्य का पहला अशोक चक्र मिला था, ये भी नागौर से ही संबंधित है दोस्तों। खींवसर की अभी हमने बात की, काफ़ी इंपॉर्टेंट था। तो खींवसर में ही सौर ऊर्जा परियोजना है, लेकिन ये सौर ऊर्जा परियोजना इंपॉर्टेंट इसलिए कि प्राइवेट सेक्टर की सबसे बड़ी सौर परियोजना है जो हमें खींवसर नागौर में देखने को मिलती है। नागौर का गांव है ताउसर गांव, जो पान मेथी के लिए जाना जाता है, एक फेमस है। उसके बाद में दोस्तों देखिएगा सुहालक प्रदेश नागौर का ही है, सुहालक प्रदेश, यहाँ नागौरी बैल होते हैं, नागौरी बैल के लिए विशेषता जाना जाता है। इसके बाद में दोस्तों देखिएगा हमने बात की थी राज्य में सबसे ज़्यादा पशु मेले जो हैं वो कहाँ लगते हैं, वो भी नागौर में ही लगते हैं। राज्य के सर्वाधिक पशु मेले नागौर में लगते हैं। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है। इसके बाद में एक और संत हमने देखा जाम्भोजी, तेजाजी, है ना, यहाँ संत दरियाव जी का संबंध भी रहा है। इनका जन्म तो यहाँ नहीं हुआ, जन्म तो इनका संत दरियाव जी का जो है जैतारण में ही हुआ था, लेकिन राम स्नेही संप्रदाय की ही एक शाखा है रेण शाखा जो मेड़ता में है, उसकी स्थापना जो है वो संत दरियाव जी ने ही करी थी दोस्तों। डेगाना झील है, ये भी कहाँ है? नागौर में, टंगस्टन के लिए जाना जाता है डेगाना। मालकोट दुर्ग ये मेड़ता में रह गया। एक पशुपतिनाथ मंदिर है मझगांव नागौर के अंदर, ये भी हमें याद रखना है दोस्तों।
यहाँ अजमेर संभाग में देखिएगा, अजमेर जिला, ब्यावर, केकड़ी, टोंक और नागौर हम पढ़ चुके थे। अब दो छोटे छोटे ज़िले बचे हैं जिनको दो वीडियो में अपने पूरा कर लेंगे, डीडवाना कुचामन और शाहपुरा। तो यहाँ देखिएगा अजमेर हो गया हमारा जो मुख्य इसका ज़िला है, संभाग मुख्यालय है, नागौर हो गया, ये हमारा अभी बाकी है डीडवाना कुचामन, और एक हमारा बाकी रह गया शाहपुरा, और बाकी अभी हमने सारे के सारे कर लिए हैं दोस्तों। तो चलिएगा शुरू करते हैं आज की क्लास को और बात करते हैं डीडवाना कुचामन के विषय में और जानते हैं कौन सी वो ज़रूरी चीज़ें हैं जो हमें पढ़नी चाहिए। सबसे पहले हम देखें डीडवाना कुचामन की स्थापना, तो बिल्कुल नए उन नए जो उन्नीस ज़िले थे उनके सबकी स्थापना का दिवस तो एक ही है और वो है हमारा सात अगस्त दो हज़ार तेईस को। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के द्वारा जो है नए जिलों का गठन किया गया था, उनमें से ये भी एक ज़िला था। और यहाँ जो हमें याद रखने वाली बात है, विशेषतः याद हमें यहाँ ये रखना है कि इस ज़िले का जो पुनर्गठन हुआ है या निर्माण हुआ है वो नागौर ज़िले के पुनर्गठन से हुआ है, यानी ये पूरी तरह से नागौर का ही भाग है। और आपको थोड़ा याद भी होगा कि डीडवाना कुचामन, डीडवाना और कुचामन जो थे दोनों ही स्थान जो है वो नागौर के ही पार्ट हुआ करते थे। अब इन दोनों को मिला करके, यानी डीडवाना और कुचामन, डीडवाना और कुचामन, इन दोनों को मिला करके एक नए ज़िले का गठन कर दिया गया, जिसे हम डीडवाना कुचामन के नाम से जानते हैं दोस्तों। प्रशासनिक दृष्टि से देखें तो इसमें अभी छः उपखंड हैं और आठ तहसीलें हमें देखने को मिलेंगी। इस छोटे से ज़िले के अंदर जो है छः उपखंड है और आठ तहसीलें हैं। अगर हम बात करें पड़ोसी ज़िले की कौन कौन से हैं, तो पांच पड़ोसी ज़िले हैं इसके। डीडवाना कुचामन के कितने ज़िले हैं, पांच, देखें एक एक करके। ये हमारा डीडवाना कुचामन रह गया और यहाँ सबसे पहली जो सीमा एक नंबर ज़िले की लगती है चूरू की, चूरू के बाद में जो दूसरी सीमा लगती है हमारी सीकर की, यहाँ से ये इतनी लंबी रेखा हमारी सीकर की ही लगती है। फिर ये देखिएगा टेढ़ी मेढ़ी सीमा हमारी यहाँ पर किसकी लगती है, जयपुर ग्रामीण की लगती है तीसरी सीमा। चौथी सीमा बिल्कुल अजमेर संभाग मुख्यालय से लगती है, ये हमारा अजमेर संभाग की सीमा रह गई। और उसके बाद में अंतिम जो हमारी सीमा लगती है वो नागौर ज़िले से हमारी पांचवी सीमा इसके साथ में लगती है, लगनी ही थी क्योंकि ये नागौर का ही एक भाग रह गया है दोस्तों। तो दोस्तों आगे बढ़ें और सबसे पहले हम बात करें डीडवाना कुचामन में डीडवाना के ही नाम की। तो डीडवाना जो स्थान है, जो जिला है, डीडवाना का प्राचीन नाम जो हुआ करता था वो द्रुदवानक हुआ करता था या फिर हुआ करता था डीडवानक। दोनों में से कोई सा भी देख लीजिएगा, एक ही नाम आता है। डीडवाना का प्राचीन नाम अगर आपसे पूछा जाए तो द्रुदवानक या डीडवानक होगा दोस्तों। उपनाम यहाँ इसका आता है, संस्कृत काफ़ी प्रचलित होने के कारण, काफ़ी नाम होने के कारण संस्कृत में, तो इसका नाम आभा नगरी और उपकाशी के रूप में भी जाना जाता है दोस्तों।
नागौर का ही एक, सॉरी, डीडवाना कुचामन का ही एक मुख्य भाग है। लाडनू है, नावा है, मकराना है। मकराना जो नागौर की पहचान हुआ करती थी, अजमेर की पहचान हुआ करती थी, अभी वो डीडवाना में है दोस्तों। तो लाडनू जो है इसे प्राचीन काल में हम चंदेरी नगर, हेमावास या हेमास के नाम से जाने जाते थे। हेवास या हेमावास, इन नामों से जाना जाता था। अगर आपसे जनरली कभी क्वेश्चन पूछ ले कि लाडनू का प्राचीन नाम क्या था तो हमें अच्छे से याद ये होना चाहिए। इसके बाद में यहाँ का एक मुख्य तहसील रह गया नावा। नावा जो है वो नमक कारोबार के लिए जाना जाता है। यहाँ काफ़ी खारे पानी की झीलें हैं दोस्तों, और खारे पानी की झीलें अब सबसे ज़्यादा डीडवाना में ही आ चुकी है दोस्तों। तो नावा जो है वो नमक कारोबार के लिए जाना जाता है, ये इम्पोर्टेंट हमारे लिए रह गया। नमक कारोबार के लिए कौन सा जाना जाता है? नावा। मकराना में से मकराना में से मार्बल, सफ़ेद संगमरमर के लिए एक पहचान है, एक जो विशिष्ट पहचान हमारे पूरे देश में देखने को मिलती है। जहां आप सफ़ेद पत्थर देखते हैं ज़्यादातर कहाँ का है, मकराना के ही आपको देखने को मिलता है। और इतना खूबसूरत पत्थर है कि जो ताजमहल का जो निर्माण हुआ है, विक्टोरिया पैलेस का भी जो निर्माण हुआ है, वो निर्माण भी किससे हुआ है? मकराना के मार्बल से ही हुआ है। इतना सुंदर मार्बल यहाँ का है दोस्तों। डीडवाना में और क्या है? डीडवाना झील है, खारे पानी की झील है दोस्तों। तो डीडवाना एक खारे पानी की झील है यहाँ। और डीडवाना में एक ख्याल है कुचामन, कुचामनी ख्याल। वैसे कुचामन से ही संबंधित रह गया ना, कुचामन, कुचामन से जाना जाता है कुचामनी ख्याल, कुचामन के में होने के कारण। और इसके जो प्रवर्तक हैं वो कौन माने जाते हैं? लच्छी राम। अगर आपसे पूछा जाए कुचामनी ख्याल के प्रवर्तक कौन थे तो लच्छी राम थे। ये क्वेश्चन कई बार आपसे पूछा जा चुका है और दोबारा भी पूछा जा सकता है। कुचामन में है कुचामन दुर्ग, तो ये तो वैसे ही नाम याद रह जाएगा। अगर आपसे पूछे कि कुचामन दुर्ग कहाँ है तो कुचामन में ही होगा, ये तो वैसे ही याद रह जाएगा। लेकिन बात यह है कि और क्या इम्पोर्टेंट है, तो इसे ये जागीरों के द्वारा बनाया गया किला है। तो ये जो है जागीरी किलों का सिरमौर कहा जाता है, यानी सबसे बेस्ट कहा जाता है दोस्तों। अगर आपसे पूछा जाए कि जागीरी किलों का सिरमौर हम किसे कहते हैं तो कुचामन दुर्ग को कहते हैं दोस्तों। इसके अलावा पर्वतसर बहुत अहम स्थान था, बहुत पशु मेले लगते हैं। और ये जो पर्वतसर है अभी नागौर में न होकर के डीडवाना कुचामन में है, ये अच्छे से दिमाग में डाल लीजिएगा। यहाँ पर है केवाई माता का मंदिर। कौन सी माता का मंदिर है? केवाई माता का मंदिर अगर पूछा जाए तो कहाँ है? डीडवाना कुचामन में है दोस्तों। एक जैन संप्रदाय के प्रमुख व्यक्ति रहे, संत रहे आचार्य तुलसी। इनका जन्म भी लाडनू में ही हुआ था, जो डीडवाना कुचामन में है। और ये किस लिए जाने जाते हैं? ये जाने जाते हैं 1949 में इन्होंने अणुव्रत आंदोलन चलाया था दोस्तों। 1970 में इन्होंने जैन विश्व भारती शिक्षण संस्थान की स्थापना की और वर्तमान में ये एक डीम्ड यूनिवर्सिटी की जो है रूप ले चुका है दोस्तों।
तो आचार्य तुलसी वाला भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है, ये याद रखिएगा। इसके अलावा देखिएगा यहाँ एक किसान आंदोलन के दौरान यहाँ एक कांड हुआ, डाबड़ा हत्याकांड को अपने देखते हैं, सॉरी डाबड़ा हत्याकांड यहाँ हुआ। और ये हुआ कब है? ये तेरह मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को हुआ है, जब मथुरा दास माथुर के नेतृत्व में एक सम्मेलन चलाया जा रहा था जिसके ऊपर अंग्रेजों ने गोलियां चलाई। इसी को हम डाबड़ा हत्याकांड के नाम से जानते हैं दोस्तों। गोल्डन पेंटिंग का काम कहाँ होता है, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, मारोठ और कुचामन में। गोल्डन पेंटिंग्स का काम कहाँ होता है? तो मारोठ और कुचामन में होता है। शेखावाटी का सिंह द्वार हम किसे कहते हैं? डीडवाना को कहते हैं, क्योंकि दोस्तों यहाँ तक जब पहुँचते हैं तो मारवाड़ का ये आखिरी नगर आता है, उसके बाद में शेखावाटी प्रारंभ हो जाता है, इसलिए हम शेखावाटी का सिंह द्वार हम इसे कहते हैं। राज्य में सर्वाधिक खारे पानी की झील कहेंगे हम, कहाँ है? डीडवाना कुचामन में ही है अब, है ना। तेजाजी पशु मेला परबतसर कहाँ है? नागौर में था, अभी कहाँ है? डीडवाना कुचामन में है, इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा। यहाँ मेला लगता है, कब लगता है? श्रावण पूर्णिमा से लेकर के भाद्रपद की अमावस्या तक यहाँ पर एक माह के आसपास लगभग ये मेला भरता है दोस्तों। सॉरी पंद्रह दिन का मेला होता है। अब हम बात करें राज्य का सबसे बड़ा पशु मेला कौन सा है, तो यही वीर तेजाजी पशु मेला जो है हमारा सबसे बड़ा मेला आता है। वीर तेजाजी पशु मेला परबतसर नागौर में लगता है, श्रावण पूर्णिमा से भाद्रपद अमावस्या तक लगता है और राज्य का सबसे बड़ा पशु मेला ये रह गया दोस्तों। यहाँ नमक से संबंधित कुछ कारखाने हैं जिसमें राजस्थान स्टेट केमिकल वर्क्स है, राजस्थान स्टेट साल्ट वर्क्स है, ये दोनों ही कहाँ है? डीडवाना में है दोस्तों। इसके अलावा एक बहुत ही महत्वपूर्ण व्यक्तित्व हरिशंकर भाभड़ा, जो हमारे राजस्थान के पूर्व मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री रहे थे, उनका जन्मस्थल भी कौन सा है? डीडवाना को ही माना जाता है दोस्तों। माँ देवयानी साल्ट लेक ये कहाँ है? ये भी नावा में है, डीडवाना कुचामन में ही है। एक कुचामन सिटी जाना जाता है चक्कियों के एमरी स्टोन के लिए, यानी चक्कियों के जो पार्ट होते हैं एमरी स्टोन जो उसमें काम में लेते हैं अपने, वो कुचामन सिटी से आता है। बहुत प्रसिद्ध संत रहे हरिदास निरंजनी, निरंजनी संप्रदाय के प्रवर्तक, और उनका जो एक पवित्र स्थल है गाढ़ा, वो भी यहीं पर है दोस्तों। डीडवाना झील के किनारे है सरकी माता या पड़ाई माता का मंदिर। कौन सी माता का? सरकी माता या पड़ाई माता का मंदिर। वीर तेजाजी पशु मेला, ये वीर तेजाजी पशु मेला कहाँ लगता है? परबतसर नागौर में लगता है। ये वीर तेजाजी मेला है ना, पशु मेला कोटा देना। वीर तेजाजी मेला परबतसर नागौर तेजा दशमी को ना, तेजाजी का मेला।
फिर देखिएगा यहाँ एक ऐतिहासिक युद्ध भी इससे संबंधित है, गिंगोली का युद्ध 13 मार्च 1807 को ये हुआ था। सवाई जगत सिंह और जोधपुर के महाराजा मानसिंह के मध्य हुआ था। कारण था कृष्णा कुमारी का विवाह। ये बहुत फेमस रहा था इतिहास के अंदर। एक यहाँ की संत है संत रानाबाई, और संत रानाबाई को राजस्थान की सेकंड दूसरी मीरा भी कहा जाता है। राजस्थान की दूसरी मीरा कौन है? तो वो है संत रानाबाई। और इनका जो जन्म हुआ था दोस्तों, इनका जन्म हुआ था हरनावा गांव में, मकराने के अंदर। बिल्कुल जो इनकी कहानी है वो मीरा के जैसी ही है लगभग, इसलिए हम इसे राजस्थान की दूसरी मीरा के नाम से भी जानते हैं दोस्तों। तो दोस्तों इस तरह से देखिएगा हमने पूरा डीडवाना कुचामन को अच्छे से अध्ययन कर लिया है और परीक्षा की दृष्टि से जो इम्पोर्टेंट चीज़ें थी वो सभी हमने देख ली हैं। छोटा सा जिला है, नया बना है, ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं, कुछ ऐतिहासिक चीज़ें थी दो हमने अच्छे से पढ़ ली हैं। और अभी हमारा चल रहा है अजमेर संभाग। आज हम अजमेर संभाग के अंतिम जिले शाहपुरा को डिस्कस करने वाले हैं। बाकी अजमेर, ब्यावर, केकड़ी, टोंक, नागौर, डीडवाना, कुचामन ये सारे ज़िले हमारे अच्छे से कंप्लीट हो चुके हैं। ये हमारा शाहपुरा ज़िला रह गया, बिल्कुल छोटा सा ज़िला है, नया बना हुआ। और यहाँ अगर हम बात करें शाहपुरा ज़िले के विषय में, तो अगर इसकी स्थापना की बात की जाए तो स्थापना इसकी हुई थी 7 अगस्त 2023 को, जो कि सभी 19 जिलों का स्थापना दिवस है। ये बात मैं हर वीडियो में आपसे करता हूँ दोस्तों। शाहपुरा ज़िला जो है भीलवाड़ा का पुनर्गठन करके बनाया गया है, ये याद रखिएगा। लेकिन है कौन से संभाग में? अजमेर संभाग में। यहाँ गड़बड़ हो जाती है दोस्तों, अजमेर संभाग में है लेकिन भीलवाड़ा जिले का पुनर्गठन करके बनाया गया है। इसमें 5 उपखंड हैं और 6 तहसीलें हैं दोस्तों। अभी हमें एक एक तहसील वगैरह को याद नहीं करना है, अभी सिर्फ इस चीज़ को समझिए कि कौन से ज़िले में क्या क्या चीज़ें हैं। प्रमुख जो चीज़ें होंगी वो तहसीलों के हिसाब से अपने आप आ जाती हैं, तो ज़्यादा यहाँ तनाव लेने की आवश्यकता नहीं है। और चेंज हुआ है तो हमें ये पता चल जाना चाहिए कि कौन सी चीज़ अब कौन से ज़िले में आ गई है। बाकी सारा हम जब हिस्ट्री, पॉलिटिकल ज्योग्राफी को पढ़ेंगे तो वहाँ एक एक चीज़ को अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं और सभी चीज़ें मैं आपको करवाने वाला हूँ। बस आप इसी तरह से मेरे साथ बने रहिए और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर किया कीजिए, यही मेरे लिए हौसला होता है और यही प्रेरणा देता है आगे की क्लासों को बनाने के लिए। तो आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा। इसी तरह के वीडियो आपको रेगुलर मिलते रहेंगे और यकीन मानिए इस तरह का कंटेंट और इतना क्लियर कंटेंट और पूरा कंटेंट, पूरा कोर्स आपको किसी भी चैनल के द्वारा नहीं करवाया गया है और आगे भी नहीं करवाया जाएगा दोस्तों।
तो चलिएगा बात करें शाहपुरा ज़िले के विषय में, तो यहाँ ये शाहपुरा ज़िला रह गया हमारा। अगर इसकी सीमाओं को देखें तो केकड़ी से लगती है, दूसरी टोंक से लगती है, तीसरी बूंदी से लगती है इतनी, और चौथी हमारी किसके साथ में लगती है, सबसे बड़ी सीमा भीलवाड़ा के साथ में लगती है। ये हमारा छोटा सा शाहपुरा जिला रह गया। शाहपुरा स्थापना अगर पुराने समय में बात करें, अभी तो हमने कहा अशोक गहलोत साहब ने की थी, लेकिन क्या शुरू से ही इन्होंने की थी? नहीं जी, ये फूलिया परगना था एक, उसके जागीरदार हुआ करते थे सुजान सिंह सिसोदिया। उन्होंने 14 दिसंबर 1631 को शाहजहां के नाम पर जो है शाहपुरा की स्थापना की थी दोस्तों, ये याद रखिएगा। इसके पड़ोसी जिले केकड़ी, भीलवाड़ा, बूंदी, टोंक ये हम देख चुके हैं और यहाँ फिर से दिखा दूँ, एक नंबर केकड़ी है, दूसरा टोंक से लगती है, बूंदी से लगती है और भीलवाड़ा से सबसे ज़्यादा सीमा लगती है, सबसे कम आपको टोंक से दिखाई देगी। इसमें छोटी मोटी तहसीलें शाहपुरा है, जहाजपुर है, बनेड़ा है, है ना, जिनको हम अच्छे से देख लेते हैं। शाहपुरा की बात करें तो शाहपुरा राजस्थान में बनने वाली अंतिम रियासत थी दोस्तों। जिस रियासत का निर्माण हुआ, जिससे रियासतें बनती हैं, उन बनने वाली रियासतों में अंतिम रियासत थी। ये क्वेश्चन एक हमारा यहाँ पर बन जाता है। रामस्नेही संप्रदाय, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। रामस्नेही संप्रदाय का प्रमुख स्थल जो है ये माना जाता है और शाहपुरा से ही जुड़ी हुई है फड़कला। फड़ यानी कि जो कपड़े पर जो चित्रकला की जाती है और लोक देवी देवताओं की फड़ होती है जिसे बांचा जाता है, पढ़ा जाता है और लोक देवता के जो भोपे होते हैं उनके द्वारा उनका वाचन किया जाता है। काफ़ी अच्छी चीज़ होती है, सांस्कृतिक धरोहर है हमारे राजस्थान की। तो ये शाहपुरा में ही बनती है और इसके लिए जो परिवार जाना जाता है मुख्यतः वो जोशी परिवार को जाना जाता है। रामसनेही संप्रदाय से ही जुड़ा हुआ एक महोत्सव यहाँ पर होता है, फूलडोल महोत्सव, जो होली के दूसरे दिन होता है, होली के सेकेंड डे आपको देखने को मिलेगा। और एक ऐतिहासिक व्यक्ति हैं, क्रांतिकारी, जिन्होंने स्वतंत्रता संग्राम में भाग लिया, केसरी सिंह बारठ। और केसरी सिंह बारठ जो हैं उनका जन्म स्थान भी शाहपुरा ही है, देवपुरा गांव के अंदर इनका जन्म हुआ था। और केसरी सिंह बारठ का पेनोरमा भी यहाँ पर बना हुआ है दोस्तों, पेनोरमा भी बनाया गया है। 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को उत्तरदायी शासन की घोषणा करने वाला पहला अगर कोई देसी राज्य था तो वो राज्य भी कौन सा था दोस्तों? वो राज्य भी शाहपुरा ही था, ये भी याद रखिएगा। शाहपुरा प्रजामंडल 1938 में ही बन गया था, रमेश चंद्र ओझा के द्वारा जो है इसे बनाया गया था। शाहपुरा में चतुर्भुज नारायण का मंदिर भी है। चतुर्भुज नारायण का मंदिर किसने बनवाया था? तो सरदार सिंह की पत्नी नरुकी जी के द्वारा ये मंदिर बनवाया गया था। और एक बहुत ही ऐतिहासिक और धार्मिक व्यक्ति जो हमारे दर्शन की भी एक मुख्य धारा से जुड़े हुए हैं, बहुत इम्पोर्टेंट है और काफ़ी इनके द्वारा जो है क्रांतिकारी परिवर्तन किए गए, आर्य समाज की स्थापना की गई। महर्षि दयानंद सरस्वती ये भी यहाँ पर आए थे और शाहपुरा में शाहपुरा तालाब है, उसके किनारे जो है रेतिया बाग है, <coughs> वहाँ पर इन्होंने ढाई महीने तक प्रतिदिन यज्ञ किया था और यज्ञ करने के कारण ही ये जो स्थान है वो जाना जाता है, ये जो स्थान है वो काफ़ी प्रसिद्ध रह गया। तो ये भी एक इम्पोर्टेंट बात थी। इसके अलावा प्रताप सिंह बारहठ क्रांतिकारी, इनका भी जन्म स्थान यही माना जाता है। एक और स्थान यहाँ का रह गया इम्पोर्टेंट, जहाजपुर। जहाजपुर जो जाना जाता है युधिष्ठिर के पुत्र थे जन्मेजय, उन्होंने यहाँ पर एक विश्व प्रसिद्ध यज्ञ था सर्प यज्ञ, उसको यहाँ पर किया था और उसी यज्ञ के कारण पहले इसे यज्ञपुर कहा जाता था, फिर जो है परिवर्तित होते होते जाजपुर हो गया तद्भव के रूप में और फिर आज इसे जो है जहाजपुर के नाम से जाना जाता है। जहाजपुर में और क्या है तो एक शिव मंदिर है, बड़ा देवड़ा के नाम से जाना जाता है। जहाजपुर में जहाजपुर दुर्ग भी है जो कुंभा के द्वारा बनाया गया दोस्तों, ये याद रख लीजिएगा। 1820 में कर्नल जेम्स टोड भी यहाँ पर आकर के गए थे जहाजपुर में। और एक इम्पोर्टेंट बात, महाभारत काल से भी जुड़ा हुआ है ये, और महाभारत कालीन शिलालेख हमें यहाँ से प्राप्त होते हैं जहाजपुर से। एक और स्थान मैंने बताया था बनेड़ा है यहाँ का, तो बनेड़ा में क्या है, बनेड़ा के महल हैं जो सरदार सिंह ने बनवाए थे और एक बाई जी की बावड़ी है यहाँ पर। ये दो चीज़ें जो हैं बनेड़ा के अंदर है जो काफ़ी फेमस है। अगर आपसे पूछा जाए राजस्थान की सबसे छोटी रियासत कौन सी है तो शाहपुरा, और सबसे नई या फिर अपने अंतिम रियासत कहें तो भी कौन सी है तो भी शाहपुरा रहेगी। एनएच की बात करें कौन सा गुजरता है तो यहाँ से एक सौ अड़तालीस डी, एक सौ अड़तालीस डी जो राष्ट्रीय राजमार्ग है वो यहाँ से गुजरता है दोस्तों। तो दोस्तों ये था हमारा शाहपुरा जिला। जितनी बातें थी इम्पोर्टेंट थी दोस्तों, वैसे तो कितना भी करते जाओ दो दिन लगा दो इसमें, लेकिन परीक्षा की दृष्टि से सारी बातें मैंने आपको बता दी हैं और पूर्ण विश्वास से आप इसको याद कीजिएगा, इतना पर्याप्त है आपके लिए। शाहपुरा ज़िले से संबंधित सारे तथ्य मैंने बता दिए। तो दोस्तों इसी के साथ जो हमारा संभाग है वो अजमेर संभाग पूरा हो गया। अजमेर, ब्यावर, केकड़ी, टोंक, नागौर, डीडवाना, शाहपुरा सभी हमने अच्छे से कर लिए हैं। अब इसके बाद में है चार संभाग हमारे हो गए। अगले संभाग के विषय में जो डिस्कस करेंगे, अगला संभाग शुरू करेंगे अपनी अगली क्लास में। और आज के लिए इतना ही। इसी तरह की क्लासेज और वीडियो के।